अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, welcome to my channel urdu novel world. अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें। शुक्रिया। चलिए novel शुरू करते हैं। novel का नाम है Tu Ishq Hai Mera। वो दुल्हन बनी इसके कमरे में सर झटकाए बैठी इसका इंतजार कर रही थी। ही इसके दिल की हालत कजे अजीब सी हो रही थी। डर भी लग रहा था कि पता नहीं वो कैसी नेचर का हो, कहीं ज्यादा गुस्से वाला ना हो। अर्श पांच बहन भाइयों में चौथे नंबर पर थी। पहले दो बड़ी आयशा और अरीशा दोनों शादीशुदा थीं, फिर अजलान वो भी शादीशुदा था। अब बारी थी मोहतरमा अर्श की, जिसे शादी करनी है नहीं थी बकौल उसके। वो अपने माँ बाप को कभी छोड़कर नहीं जाएगी, मगर उसकी किसी ने नहीं सुनी और रू धोकर आज मिसेज हादी खान बनी उसके बेडरूम में बैठी इसका इंतजार कर रही थी। दरवाज़ा खिलने और फिर बंद करने की आवाज़ पर वो सिमट कर अपने धड़कते दिल के साथ बैठी रही। हादी ने इसके सामने बेड पर बैठे सलाम किया और उसका घूंघट उठाकर मुस्कुराते इसका हाथ थामा। मैं अब से ज्यादा वादे नहीं करूंगा क्योंकि मैं कहने पर नहीं करने पर यकीन रखने वाला इंसान हूं। मैं कोशिश करूंगा आपको शिकायत का मौका ना दूं। वो नर्म और धीमे लहजे में बोलता इसके दिल में अत्मनान पैदा कर रहा था। आपको कजे कहना है। वो इसके हाथ में खूबसूरत सा ब्रेसलेट पहनाते मुस्कुराया तो अर्श ने नफी में सर हिलाया। आप फ्रेश हो जाएं, काफी थक गई होंगी। वो खुद भी चेंज करने के लिए उठा वापस आया तो ब्लैक ट्राउजर और ग्रे टी शर्ट में था। अर्श अपने गहने उतारते आईने में नजर आते हादी का जायजा लेने लगी। वो अपने मोबाइल फोन में बिजी था। वो अच्छा खासा ही नजसिम था, छह फुट से निकलता कद, कलर भी काफी साफ था। इस पर लाइट ब्राउन बाल और चेहरे पर हल्की शेव ने इसको और पुरकशिश बनाया था। क्या हुआ? वो मुस्कुराते इसके करीब आया और उसके दुपट्टे को पेन से आज़ाद किया तो वो एक नज़र इसे देखकर जाने लगी तो हादी ने इसका हाथ पकड़े अपने करीब किया। वो इस काफ इतना करीब था कि इसकी गर्म सांसें अर्श को अपने चेहरे पर महसूस हो रही तह में चेंज कर लूं। वो धीमे से खुद को संभालते बोली तो हादी ने मुस्कुराते सर नफी में हिलाया तो अर्श ने बमुश्किल इसे देखा जिसकी आंखों में अलग ही जज्बात थे। बाद में कर लेना। वो इसके कान काफ करीब सरगोशी में बोला और आस का दुपट्टा उतार कर सोफे पर फंका और ओरास की पेशानी पर लब रखे तो अर्श ने आंखें बंद कर ले। फिर इसने इसकी कमर के गिर्द हाथ बांधे हिसार तंग किया। इसने अर्श के काम में मोहब्बत से सरगोशी की तो इसे अपना दिल बाहर धड़कता महसूस हुआ। वो अपना अप छुड़ाते इससे दूर है कर इस की तरफ फेंक के खड़ी अपने दिल पर हाथ रखे सांसें हमवार करने लगी। हादी ने मुस्कुराते इसके बाल आगे किए और झक कर अपने लब इसकी गर्दन पर रखे और दोनों हाथ इसके पेट पर रखते इसे अपने साथ लगाया। अब उन दोनों के पीछे एक इंच का फासला नहीं रहा था। मैं तुम्हारी साथ जुड़े इस रिश्ते को आगे बढ़ाने के लिए तुम्हारी रजामंदी चाहता हूं। वो इस का रुख अपनी तरफ किए दोनों हाथों से इसका चेहरा थामते बोला तो अर्श ने इसे देखते सर इस बाब में हिलाया।
हादी ने इसे बेड पर लिटाकर खुद इस पर झुका तो अर्श ने अपनी आंखों को सख्ती से बंद करते इसकी शर्ट को मजबूती से पकड़ा। हादी ने इसकी पेशानी पर अपने लब रखे थे कि दरवाजे पर दस्तक हुई। अबे यार, इसने सीधे होते दरवाजे को घूरा तो अर्श को हंसी आ गई। वो अपनी शर्ट ठीक करता इसे घूरता दरवाजे तक आया। भाई मैं हूं। वो अपनी छोटी बहन की आवाज पर हैरान हुआ। किया हुआ गुड़िया, सब ठीक है ना? अर्श अपना दोपट्टा लिए इसके पास आई। मामा की तबीयत अचानक खराब हो गई है, एहसन भाई और आप ही उन्हें हॉस्पिटल ले गए हैं। वो इसकी बात सुनकर परेशान हो गया और जल्दी से चेंज करके आया। गुड़िया एक नज़र इसे देखकर चली गई। वो चेंज करके आया और अपना फोन और वॉलेट उठाकर उसके पास आया। तुम आराम करो, मैं चलता हूँ। वो नरमी से बोला। मैं चिल्लो। इसने परेशानी से कहा, अभी नहीं ज़रूरत तो काल कर लोनिगा। वो इसका चेहरा तिपतिपाई बाहर निकल गया। हादी के जाने के बाद इसने कपड़े बदले और बेड पर आकर बैठी। थोड़ी देर पहले का सोच कर तकिया गोद में रखते मुस्कुराई। इसे हैरत हो रही थी कैसे इसने अर्श के दिल पर कब्जा कर लिया था। वो अपना सब कुछ इस पर लुटाने को तैयार हो गई थी। इसे आयशा आपी की कही बात याद आई। अर्श निकाह में बहुत ताकत होती है, ये दो लोगों को ऐसे करीब लाता है जैसे कभी अजनबी थे ही नहीं। दरवाज़ा खिलने की आवाज इसने देखा। गुड़िया अंदर आई। भाभी भाई की काल है। इसने फोन कान से लगाया। मम्मा कैसे हैं? वो धीमे से बोली, बेहतर हैं, अब अल्लाह का शुक्र है। बीपी शूट कर गया था, तुम परेशान मत होना, हम सुबह तक आ जाएंगे। और हाँ, अपना नंबर तो दो। वो इसे नंबर बताकर अल्लाह हाफिज गिर के फोन गुड़िया को दिया। आपको किसी चीज की जरूरत हो तो बताइएगा, अब अब थोड़ा आराम करें। अर्श ने मुस्कुराते सर इस बाब में हिलाया तो वो चली गई। वो थोड़ी देर के लिए लेट गई तो इसे नींद आ गई। वो लोग सुबह सात बजे वापस आए। हादी ने कमरे में कदम रखा तो इसे देखकर मुस्कुराया, फिर फ्रेश हैकर उसको लिए मम्मा के पास आया। अर्श सिंपल से काटन के सूट पर बिल्लो शाल ओढ़े मम्मा के सरहाने बैठी थी। वो इससे माजरत कर रही थी कि हादी को इसे छोड़कर हॉस्पिटल आना पड़ा। उन दोनों ने नाश्ता भी वहीं किया। फिर मम्मा ने जबरदस्ती आराम करने भेजा। हादी ने कमरे में आकर ला लगाया और औंधे मुहे बेड पर लेट गया और हाथ के इशारे से इसे करीब आने को कहा। वो थोड़ा झिझकते हुए इसके पास आई तो इसने सीधे होते इसे देखा। तुम सिंपल भी बहुत प्यारी लगती हो। इसे अपने ऊपर गिराए वो मोहब्बत से बोला और उसके चेहरे को होंठों से छुआ। हादी प्लीज। वो अपना आप छुड़ाने लगी तो हादी ने करवट ली। अब वो इसके नीचे थी। तुम खुद इजाजत दे चुकी हो। रात मिसेज वो इससे कहते इसके लबों पर झुका। अर्श दोनों हाथ उसके सीने पर रखे तड़प गई थी। थोड़ी देर बाद हादी ने इसे आजाद किया तो वो गहरे सांस लेने लगी। ये प्रोमो था पूरा एपिसोड रात को। वो शरारत से बोला और इसे बाहों में लिए सो गया। इसने मुस्कुराते हुए इसके सीने पर सर रखकर आंखें बंद कर लें। शाम को वो इसके साथ उम्मी के घर आ गई। वहां सब इसे खुश देखकर बहुत खुश थे। इसकी भाभी और बहनों ने इसका बहुत रिकॉर्ड लगाया। वो बस मुस्कुराती रही।
वो इसका हाथ थामता गाड़ी ड्राइव कर रहा था। तुम खुश हो अर्श? वो इसका हाथ लबों से लगाते बोला तो अर्श ने इसे देखते मुस्कुराते सर इस बाब में हिलाया। तुम क्या बहुत कम बोलती हो? इसके सवाल पर अर्श को हंसी आ गई तो वो हैरान हुआ। अगर आपकी ये बात मेरे घर वाले सुन लें तो बेहोश हो जाएं। वो मज़े से बोली। फिर हादी ने इसे काफ़ी पिलाई और घर आ गए। घर में दाखिल होते ही उन्हें हाशिर के आने की खबर मिली। वो तो नहीं जानती थी मगर हादी बहुत खुश हुआ। तुम चुल्लू में मिलकर आता हूँ। वो सर हिलाती कमरे में आई और फ्रेश हैकर लिबास तब्दील किया और खिड़की में खड़ी चांद को देखने लगी। कजे ही देर बाद इसे हादी ने पीछे से अपनी गिरफ्त में लिया। आज मैंने सबसे कह दिया है, सुबह तक कोई हमें डिस्टर्ब ना करे, इसने इसके कान में कहा और उसके हाथ को अपने हाथ की उंगलियों में फंसाया और उसका रुख अपनी तरफ मोड़ा और उसकी पेशानी को लबों से छेविकर इसे अपनी बाहों में उठाया। हादी प्लेज। हादी ने इसे बेड पर लुटाया और अपनी शर्ट उतार कर इस पर झुका। अर्श ने आंखें बंद कर ली थीं। इकलो यू जान, इसने बोलकर उसका दुपट्टा इससे अलग किया कि अर्श ने इसकी तरफ अपनी पीठ कर ली, जहां पर अब इसे अपनी कमर पर हादी का हाथ रेंगता महसूस हो रहा था। वो अलिफस की शर्ट हटाकर उसकी कमर पर अपने लब रखता इसे मदविश कर रहा था। फिर उसके बाद वही अमल करते इसके पेट से होता इसके सीने तक आया तो अर्श ने रोक लिया। क्या हुआ जान? वो मोहब्बत से बोला। लाइट बंद कर दें प्लीज। वो मुस्कुराता उठा और लाइट बंद करके इसके पास आया। फिर पूरी तरह इस पर प्यार लुटाता रहा और वो इस की प्यार की बारिश में भीगती इसका साथ देती रहे। सुबह को अर्श की आंख खिली तो खुद को इसकी बाहों में पाया। वो मुस्कुराते सोए हुए हादी को देख रही थी। रात इसकी मोहब्बत और शिद्दत सोचकर उसने झुरझुरी ली और कजे झिझकते हुए इसके लबों पर उंगली फेरी। कोई इतना भी अपना हो सकता है। दो दिनों में इसे हादी के अलावा कजे नहीं सूझ रहा था। अर्श ने उठने की कोशिश की तो हादी ने रोक लिया। कहाँ जा रही हो? वो इसके कांधे में चेहरा छुपाए बोला। सुबह हो गई है हादी, मुझे शावर लेना है। वो मुस्कुराते इसके बालों में हाथ फेरते बोली। अभी नहीं, बाद में साथ ले लेंगे ना। वो चेहरा इसके चेहरे के साथ मिलाते बोला तो अर्श ने इसे घूरा। कितने बेशर्म हैं। अब हादी ने हंसते हुए इसके लबों पर झुका और वो इसे दूर करने की कोशिश में हलकान हो रही थी। थोड़ी देर बाद हादी ने इसे छोड़ा तो वो इसे घूरते बैठ गई। वो प्यार से इसके लबों की नमी को हाथ से साफ करता मुस्कुराया। अब तमेरी सामने शर्म करूंगा तो हो गया अपना काम, वो शरारत से बोलकर फिर उसकी जानिब झक रहा था कि वो इसका इरादा भांपते बेड से उतर कर वॉशरूम में घुस गई तो हादी ने हंसते हुए अपना फोन उठाया और ऑन करने लगा। तुम किचन में क्या कर रहे हो? हाशिर ने हैरत से कहा। अपनी मिसेस के लिए चाय बना रहा हूं। इसकी बात पर हशर हंसा था। क्या बात है यार, वो इसे छेड़ता बोला। तो भी अब शादी कर ही ले, बड़े फायदे हैं। वो इसे मशवरा देते ट्रे उठाए आगे बढ़ा था कि हाशिर ने पीछे से पुकारा और उसके सामने आकर मुस्कुराया। तुम्हें देखकर वाकई शादी करने को दिल कर रहा है। वो इसकी शर्ट के आगे वाले बटन बंद करते बोला तो वो इसे घूरता आगे बढ़ा। अब कहाँ चले गए थी? वो इसके हाथों में ट्रे देखते हैरान। अत मेरे लिए चाय बनाने। वो इसके हाथों से ट्रे।
लिए मुस्कुराई और ड्रेसिंग टेबल के सामने बैठी हेयर ड्रायर से बाल सिखाने लगी। हादी ने अपनी शर्ट उतार कर सोफे पर फेंकी तो अर्श ने इसे घूरा। उफ़ यार, अब समझा हाशिर किया के रहा था वो खुद मैं बोला, किससे बातें कर रहे हैं? वो हैरान, आइए देख रही हो तमेरी नाखून के निशान हाथों को कंट्रोल नहीं रख सकती थी। वो इसके सीने पर निशान देखकर शर्म से सुर्ख हो गई थी। प्लीज हादी जाए ना। वो इसे वॉशरूम की जानिब धकेलते बोली तो वो मुस्कुराता चला गया। मम्मा, मैंने बहुत अच्छे डॉक्टर से अपॉइंटमेंट ली है, कल शाम में चलेंगे। वो नाश्ता करते इनसे बोला, मैं ठीक हूँ मेरी जान। वो इसे प्यार से बोले, पत्ता है मम्मा, फिर भी मैं अपनी सिचुएशन के लिए बार दुखाना चाहता हूँ। वो बोला। अर्श को इसका अंदाज बहुत अच्छा लग रहा था। हेलो एवरीवन, हाशिर ने दाखिल होते सबको मुतवज्जे किया, लेकिन कुर्सी खींचते सवालिया नजरों से अर्श को देखा। कहाँ थे यार? हादी ने पूछा। बस कजे काम से गया था, वो संजीदा लहजे में बोला। अच्छा अर्श, ये हाशिर है, मेरा कजिन और मेरा बहुत अच्छा दोस्त भी। इसने मुस्कुराते इसे सलाम किया। हाशिर ने सर हिलाकर जवाब दिया, तुम लोग कहीं घूमने का प्लान बनाओ ना। क्यों अर्श बेटा? मम्मा ने मुस्कुराते अर्श को कहा तो इसने हादी को देखा। अभी नहीं मम्मा, आपकी तबीयत ठीक हो जाए फिर देखा जाएगा। क्यों अर्श? हादी की बात पर इसने मुस्कुराते सर इस बाब में हिलाया। हादी रूम में आया तो अर्श को देखा जो अपना सूटकेस खोले कपड़े वार्डरोब में सीट कर रही थी। वो आकर उसकी मदद करने लगा। जान तुम्हें बुरा तो नहीं लगा मैंने कहीं बाहर घूमने के लिए मना किया? वो संजीदगी से बोला तो वो मुस्कुराती इसके पास आई। बिल्कुल भी नहीं, बल्कि मुझे खुशी है आप अपनी मम्मा का इतना ख्याल रखते हैं। हादी ने इसे गिले लगाकर सर पर प्यार किया। मेरी जिंदगी में तुम्हारी बहुत अहमियत है जान, ये बात हमेशा याद रखना। वो सर उठाकर इसे देखते मुस्कुराई। अब जल्दी ये सब समेटूं, मैं थोड़ी देर आराम करूंगा, रात वलीमे के बाद भी तो जागना है ना। वो आंख दबाता शरारत से बोला तो वो इसे घूरती रख मोड़ गई। हादी की आंख शाम पांच बजे खिली थी। वो अर्श को रूम में ना पाकर बाहर आ गया। फिर मम्मा से पत्ता चला वो तैयार होने पार्लर गई है इसकी बहन के साथ। हादी की दो ही बहनें थीं, सबसे बड़ा हादी था, फिर मानूर जिसकी शादी दो साल पहले अपनी कजिन के साथ थी, और सबसे छोटी गुड़िया जो थर्ड ईयर की स्टूडेंट थी। उन्हें पार्लर से पक करने हाशिर आया था। इसने खामोशी से इसकी बड़ी गाड़ी में बैठकर हादी को मैसेज किया, मुझे लेने अब क्यों नहीं आए? वो इसका मैसेज पढ़ते मुस्कुराया, तुम पहुंचो फिर बात करते हैं जान लो यू। वो इसका रिप्लाई पढ़ते मुस्कुराई और इसे जबान निकला आइकान सेंड किया। वो होटल पहुंचे तो हादी बाहर ही खड़ा इसका वेट कर रहा था। वो मुस्कुराती इसका हाथ थामती गाड़ी से उतरी। हादी इसीलिए ब्राइडल रूम में आया। बहुत खूबसूरत लग रही हो। वो इसकी पेशानी चूमते प्यार से बोला। इन दोनों ने जैसे ही एंट्री दी सब सिताइशी नजरों से देखने लगे। उनका कपल लग ही इतना प्यारा था। सिल्वर कलर की मैक्सी में ब्लू कलर का दोपट्टा सर पे सीट किए वो मुस्कुराते इसकी बाजू में हाथ डाले स्टेज की तरफ बढ़ रही थी। हादी भी ब्लू थ्री पीस में बहुत हैंडसम लग रहा था। सब उनकी जोड़ी को सराह रहे थे। अर्श हादी का अपने घर वालों के साथ इतना एहतराम और प्यार से पेश आने पर बहुत खुश हो रही थी। ये हम कहाँ जा रहे हैं हादी? वो वापसी पर इसे दूसरे रास्ते की तरफ मुड़ते देखकर हैरान हुई। सरप्राइज है जान, बस थोड़ा इंतजार। वो इसकी बात पर खामोश हुई।
गाड़ी एक बहुत बड़े फाइव स्टार होटल के सामने रुकी तो वो इसका हाथ थामता अंदर आया। Welcome sir, welcome ma'am. उन्हें फूलों के बोके पेश किए गए जो दोनों ने मुस्कुराकर कबूल किए। वो ये भी एक पी प्रोटोकॉल देखकर हैरान अ मैनेजर खुद उन्हें उनकी जगह छोड़ने आया था। सर, आपको किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो प्लीज़ बताइएगा। इसने मुस्कुराकर सर इस बाब में हिलाया। वो जैसे ही कमरे में दाखिल हुए वो हैरान रहा गई। पूरा कमरा ताज़ा फूलों से सजा हुआ था और जगह जगह कैंडल्स जलने की वजह से माहौल और खूबसूरत हो गया था। कैसा लगा सरप्राइज? वो मिसकरते इसे बाहों में लिए बोला, बहुत अच्छा, बिल्कुल आपकी तरह। वो इसकी नाक खींचते हंसी तो वो भी मुस्कुराया, लेकिन हादी घर वाले क्या सोचेंगे। वो इससे दूर होते बोली, मैंने मम्मा को बता दिया था, डोनट वरी। वो अपना कोट उतारते बोला, तुम चेंज कर लो, तब तक मैं काफी ऑर्डर करता हूँ। वो इंटरकॉम की तरफ बड़ा, हादी मेरे कपड़े ही नहीं है, अब बता देते तो मैं रख लेती। वो इसके पास आकर बोली तो हादी ने इसे खींच कर अपनी गोद में बिठा दिया। वैसे जरूरत नहीं है। वो इसकी गर्दन को लबों से छूते बोला तो वो इससे दूर आ और इसे घूरा, यार वहां मौजूद हैं कजे कपड़े, जाकर चेंज कर लो। वो सर हिलाती और वहां पर रखे कपड़े देखकर वो शर्म से पानी हो गई थी। वो चार पांच मुख्तलिफ नाइटीज थीं, इसे पत्ता था हादी से कुछ कहना बेकार था। वो उनमें से रेड कलर वाली नाट उठाकर चेंज करने लगी क्योंकि इसके ऊपर गाउन भी था जिसकी डोरी बांधती वो रूम में वापस आई तो हादी इसे देखता रह गया। वो इसके देखने पर सर झुकाए आकर बेड पर बैठ गई। हादी मुस्कुराते हुए आकर उसके सामने बैठा बना कुछ कहे तो अर्श ने नजर उठाकर इसे देखा। तुम जानती हो उन दो दिनों में तुमने मुझे अपना दीवाना बना दिया है, मुझे तमेरी अलावा कहीं भी सुकून नहीं मिल रहा। वो इसका चेहरा थामता बोल रहा था, मुझे लगता है तुम्हें पाकर मैं मुकम्मल हो गया हूं। वो इसके लबों पर झुकता इसकी सांसों में अपनी सांसें मिलाने लगा। अर्श ने खुद को संभालने के लिए बेडशीट का सहारा लिया था। थोड़ी देर बाद वो इससे दूर हुआ तो वो अपनी रुकी हुई सांस बहाल करने लगी। तमेरी बदन की खुशबू के आगे दुनिया की हर खुशबू बेकार है। इसने अर्श की गर्दन को लबों से छेविकर उसके गाउन की डोरी खोल दी और गाउन को इससे अलग किया तो उसके बाजू बरहना हो गए। वो खुद में सिमट गई। मैं खुद को दुनिया का खुशनसीब इंसान समझता हूँ क्योंकि मुझे तुम मिले। वो इसे नरमी से लिटाकर पूरा इस पर झुका, इसकी आंखों को लबों से छू रहा था। अर्श ने इसका चेहरा दोनों हाथों से थाम कर उसकी पेशानी पर अपने कांपते लब रखे। हमेशा ऐसे ही प्यार करेंगे ना मुझे? वो नम आवाज में पूछने लगी तो हादी ने इसकी पेशानी चूम कर सर इसबाब में हिलाया और फिर सारी रात इस पर अपनी शिद्दतें लुटाता रहा। सुबह को हादी की आंख खिली तो इसे देखा जो दूसरी तरफ करवट लिए सुकून से सो रही थी। हादी ने मुस्कुराते इसे अपनी बाहों में लिया। हादी प्लीज सोने दें। वो अपने ऊपर से इसका हाथ हटाते बोली, सो जाओ, कौन मना कर रहा है। वो इसके बाजू पर लब रखते मुस्कुराया तो वो इसकी तरफ करवट लिए इसके सीने में चेहरा छुपाए सो गई तो वो भी इसे तंग करने का इरादा मुलतवी करते एक हाथ इसके गिर्द रखे दूसरे हाथ से अपना सेल उठाकर देखने लगा। हादी थोड़ी देर बाद अर्श ने पुकारा तो वो इसे देखने लगा। आपको नींद नहीं आ रही ना? वो इसके हाथ से फोन लेकर बोली और टाइम देख तो एक झटके से अठे कर बैठ गई। हादी दस बजने वाले हैं और अपने मुझे उठाया भी नहीं। वो तकिए पर सीधा लेटा मुस्कुराते इसे देख रहा था। वो जल्दी से गाउन पहनती शावर लेने गई तो हादी ने मुस्कुराकर उसके तकिए को सीने से लगा लिया। वो लोग वापस आए तो हादी थोड़ी देर बाद ही घर से निकल गया। तुम अभी तो इहो हाशिर अमरीका से फिर क्यों वापस जा रहे हो? वो पैकिंग करता मुस्कुराया, मगर उसकी मुस्कुराहट में अजीब दर्द था। जाना तो है ना यार, वहां फुफ्फो अकेली हैं, बस तुमसे मिलने आया था। वो इसे गिले लगाते बोला। वो दोनों कजिन्स होने के साथ साथ अच्छे दोस्त भी थे, बट तुमने कहा था तुम वापस आओगे जल्द। हादी की आवाज नम तो हाशिर ने इसे अपने साथ भींच लिया। तुम जानते हो ना हादी मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ, दुनिया में तमेरी और फुफ्फो के अलावा मेरा है कौन। हादी ने मुस्कुराते इसे देखा। तुम अपना हनीमून पीरियड एंजॉय करो, मैं तुमसे मिलने आता रहूंगा। वो प्यार से बोला। कल रात के लिए थैंक्स, बहुत अच्छा सरप्राइज था। हाशिर उसका कांधा थपथपाता फिर पैकिंग करने लगा। मैं अब अर्श को तमेरी लिए लड़की देखने का बोलूंगा। हाशिर ने इसे आंखें दिखाई, ऐसा गलती से भी मत करना, मैं फौरन इनकार कर दूंगा। वो इसे वारन करते बोला तो हादी ने इसे घूरा। वो हाशिर को एयरपोर्ट छोड़कर आया तो काफी थका हुआ और उदास था। रात का खाना भी बराए नाम खाया। वो कब सी इसे ऐसे देख रही थी जो बज़ाहिर तो सेल फोन में बिजी था, मगर चेहरे पर बेजारी थी। वो मुस्कुराती इसके पास आकर बैठी तो वो भी इसकी तरफ मुतवज्जे हुआ। अब बहुत प्यार करते हैं हाशिर भाई से। वो उदासी से मुस्कुराया। जानती हो अर्श में इसके जाने से ज्यादा इस बात पर परेशान हूं कि वो कोई बहुत बड़ी बात है जो मुझसे छिपा रहा है। वो पूरी तवज्जो से इसे सुन रही थी। वो मेरे साथ हंस रहा था, मगर उसकी आंखों में बहुत दर्द था। ऐसा लग रहा था उसके अंदर बहुत बड़ा तूफान चल रहा है। वो सोफे पर बैठा सामने दीवार पर नजरें जमाए बोला, हादी अगर ऐसी कोई बात आ तो वो अब से जरूर शेयर करेंगे, बस थोड़ा उनको टाइम दें। अब वो इसके हाथ पर हाथ रखते इसे बोली, हाँ तुम ठीक कह रही हो, इसने कभी मुझसे कुछ नहीं छुपाया तो अब क्यों छुपाएगा। वो रुलिकिस होते बोला तो वो मुस्कुराती सोफे से उठी तो हादी ने इसकी कलाई थाम कर सोफे पर गिराया और खुद इस पर झुका। हादी ये क्या कर रहे हैं, छोड़ी कोई आ जाएगा। वो इसके सीने पर हाथ रखे बोली, कोई नहीं आएगा मिसेस हादी, क्योंकि सबको पता है एट्स और रोमांटिक पीरियड। वो इसके दोनों हाथों की उंगलियां अपने हाथों की उंगलियों में फंसा कर उसकी मजाहिमत खत्म कर चुका था और उसकी लबों पर अपने लब रखे इसके अंदर अपनी सांसें मुंतकिल करने लगा। वो इसको थोड़ी देर बाद ही अपनी बाहों में उठाए बेड पर आया और इसे लिटाकर पहले दरवाजा लॉक किया, फिर लाइट्स ऑफ करके बेड पर आकर लेट गया तो वो इसके बाजू पर सर रखे इसे नाइट बल्ब की रोशनी में देखने लगी तो वो इसे बाहों में भरते सुकून से आंखें मूंद गया तो वो भी सोने की कोशिश करने लगी। तुम अपना ख्याल रखना, मैं तुम्हें कॉल करूंगा। वो ऑफिस के लिए तैयार होते बोला। हादी क्या हो गया है, ऑफिस ही तो जा रहे हैं। वो मुस्कुराते बोली, कितनी उन रोमांटिक बीवी हो, ऐसा लग रहा है मेरे ऑफिस जाने से तुम्हारी मुझसे जान छूटेगी। वो नाराजगी से बोलकर अपने बालों में बुरश फेरने लगा तो अचानक अर्श ने इसका रुख अपनी तरफ किया किया कहा, फिर रिपीट करें। वो अपनी कमर पर हाथ रखे।
इसे घूरते आगे बढ़ रही थी और वो डर कर पीछे होता गया इतना कि जाकर दीवार से लगा। मैं तो मजाक कर रहा था यार, वो प्यार से बोला। आंखें बंद करें। वो इसे घूरते बोली, क्यों? वो मशकूक हुआ। हादी छोटिए छोटिए इसके गुस्से से कहने पर इसने फौरन आंखें बंद कर दें तो अर्श मुस्कुराते पंजों के बिल ऊंची आ और नरमी से इसके दोनों गालों पर अपने लब रखे तो वो मुस्कुराया था। I love you my life, वो इसे सीने से लगाता बोला। हादी दुनिया में मेरे लिए अब से इम्पोर्टेंट कजे भी नहीं है। वो इसकी कमर के गिर्द हाथ बांधते बोली, एक नो। वो इसकी पेशानी चूम कर बोला। शादी के बाद नॉर्मल रूटीन शुरू हुई तो इसने भी घर के कामों में खुद को मसरूफ कर दिया। सुबह हादी के काम, उसके बाद मुलाजमा से घर की सफाई वो अपनी निगरानी में करवाती, फिर खाना वो खुद बनाती। हादी ने इसे मना किया था मगर उसने ये कहकर इसे समझाया कि चार लोग ही तो हैं जिनका खाना बनता है, तो वो खामोश हो गया। इस दिन वो ऑफिस से जल्द आ गया था। इत्तेफाकिया मामा और गुड़िया घर पर नहीं थे। क्या हुआ हादी, तबीयत तो ठीक है ना? वो इसके पीछे रूम में आई, बस थोड़ा सर में दर्द था। वो अपने कपड़े लेकर चेंज करने चला गया तो वो इसके लिए चाय बनाकर आई। अब वो फोन पर लगा हुआ था, परेशानी इसके चेहरे से जाहिर थी। वो चाय पीते इसे देखने लगा तो वो इसके पास आकर बैठ गई। अब कजे कहना चाहते हैं? वो इसके सही अंदाजे पर मुस्कुराया। मुझे कुछ दिनों के लिए यूएस जाना है। वो इसका हाथ थामता बोला, क्यों, सब ठीक तो है ना? वो इसकी इतने दिन की दूरी का सोचकर परेशान हो गई। हाँ, बस हाशिर की तबीयत थोड़ी खराब है तो आनी काफी परेशान है। वो इसके गिर्द अपना बाजू फैलाते बोला, अब की आनी मतलब खाला? वो हैरान आहा और हाशिर की फुफ्फो। काफी कुछ है तुम्हें बताने के लिए मगर वापस आकर बताऊंगा। वो इसका हाथ लबों से छूते बोला, मैं किचन देख लूं, मम्मा आने वाली होंगी। वो अपना हाथ छुड़ाते बोली, सुनो मेरी कल सुबह की फ्लाइट है। वो वहीं से बोला, मैं आकर पैकिंग करती हूँ। वो जबरदस्ती मुस्कुराई, जल्दी आना, मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ। वो सर इस बाब में हिलाते कमरे से बाहर आ गई। इसका किसी काम में दिल नहीं लग रहा था। जैसे तैसे वो बर्तन यहाँ से वहां पटकेनी के अंदाज में रख रही थी। हादी किचन के दरवाजे पर खड़ा मुस्कुराता इसे देखने लगा। वो इसके पीछे आया और अपनी बाहों में भर लिया। अगर तुम ऐसे उदास होगी तो मैं कैसे जाऊंगा? वो इसके गालों को लबों से छूता बोला, नहीं हादी में तो ये। हादी ने इसका रुख अपनी तरफ मोड़ा और उसके लबों को अपने लबों में लेकर उसकी सांसों से अपनी सांसें मिलाने लगा। आज अर्श ने इसे नहीं रोका था। वो इसकी शर्ट को दोनों हाथों से पकड़े आंखें बंद किए खड़ी रही। रात को जल्दी आना रोम में वो इसे गिले लगाकर वहां से चला गया। मम्मा मैं कल यूएस जा रहा हूं दो हफ्तों के लिए, वो डिनर करते संजीदगी से बोला। अर्श मम्मा को देखा जिन्होंने सिर्फ सर इसबाब में हिलाया। इसने ये बात बहुत बार नोट की थी कि वो लोग कम ही दूसरे के करीब थे, बस काम से काम रखने वाले। तुम जरा जल्दी आकर मेरी पैकिंग कर लेना, वो इसे कहते चेयर से उठा और गुड नाइट कहता सीढ़ियां चढ़ गया। वो कमरे में आई तो हादी को अपने लैपटॉप पर बिजी पाया। अब के कौन कौन से कपड़े रखने हैं। वो मसरूफियत से वार्डरोब खोले बोली, मैंने पैकिंग कर ली। वो साइड पर रखे बैग की तरफ इशारा करते बोलकर फिर मसरूफ हो गया तो वो एक नज़र इसे देखकर चेंज करने चली गई।
अर्श, मैं चाहता हूं तुम कुछ दिन अपने पेरेंट्स के पास चली जाओ। वो बेड पर बैठी तो वो भी अपनी साइड पर आकर बोला, नहीं हादी, मैं मम्मा और गुड़िया के साथ ही रहूंगी, आप फिक्र मत करें। वो मुस्कुराते बोली, मुझे तुम्हारी बहुत फिक्र होती है, मेरे बाद तुम्हारा क्या होगा। वो इसका हाथ थामता बोला, उड़े हादी, मैं अपना ख्याल रख सकती हूँ, डोनट वरी। वो इसके गाल पर हाथ रखे मुस्कुराई तो हादी ने इस का हाथ पकड़े लबों से लगाया। अर्श, एक बात मेरी हमेशा याद रखना, अगर जिंदगी में कभी ऐसा मोड़ आए कि मैं तुम्हारे साथ ना हूं तो सिर्फ एक इंसान पर भरोसा करना। वो बहुत संजीदगी से कह रहा था, कैसी बातें कर रहे हैं अब हादी। वो नाराज हुई, सिर्फ हाशिर, उसके अलावा कोई नहीं। वो इससे हाथ छुड़ाते दूसरी तरफ करवट लिए लेट गई। हादी की बातों से इसे डर लग रहा था। मैंने पैकिंग इस वजह से नहीं की थी कि तुम आकर सो जाओ। वो इसका रुख अपनी जानिब मोड़ी, इसे घूरते पहले वाला हादी बन गया था। तुम में कोई जादू है यार। वो इसकी तरफ झुका चेहरा इसके करीब लाता बोला तो अर्श ने इसके होंठों पर हाथ रखा तो इसने मुस्कुराते इसका हाथ हटाया और अपनी सांसें इससे मिलाने लगा। अर्श इसके नीचे दबी अपना आप छुड़ाने लगी। थोड़ी देर बाद इसने इसे आजाद किया तो वो गहरे सांस लेने लगी। मैं बहुत मिस करूंगा तुम्हें। वो इसकी पेशानी पर लब रखते बोला, झूठ। वो इसके चेहरे पर उंगली फेरते बोली, तुम्हें शक है मेरी मोहब्बत पर? वो इस पर झुका इसे संजीदगी से देखते बोला और उठने लगा था कि अर्श ने इसकी शर्ट को पकड़कर इसे रोका। बच्चों की तरह फौरन रूठना आता है। वो मोहे बिसूरते बोली तो वो हंसने लगा। आलो यू. वो इसके गालों पर प्यार करते बोला तो इसका चारा सुर्ख हुआ। हादी ने अपनी अपनी शर्ट उतार कर फिर इस पर अपनी शिद्दतें लुटाने लगा। तुम अपना ख्याल रखना, कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे कॉल कर लेना। वो इसके सीने पर सर रखे इसकी हिदायत मुस्कुराते सुन रही थी। वो इसके बालों में उंगलियां चला रहा था। अर्श को हमेशा की तरह बहुत सुकून मिल रहा था। वो गया तो अर्श को हर तरफ सन्नाटा महसूस हो रहा था। खाना भी इसने बराए नाम ही खाया था। वो सारा दिन अपने कमरे में नहीं गई, मगर रात को सोने आई तो अजीब सी वहशत हो रही थी, नींद ही नहीं आ रही थी। कुछ देर पहले हादी का मैसेज आया था कि वो खैरियत से पहुंच गया है तो इसे सुकून हुआ। सारी रात इसकी आंख ठीक से नहीं लगी और फजर के बाद सुई तो दस बजे हड़बड़ा कर उठी और फौरन नीचे आ गई। किचन में आई तो किसी अजनबी को देखकर हैरान आउड़े आप रुक क्यों गई, आइए ना। वो खुश इखलाकी से बोला, सॉरी मैंने आपको पहचाना नहीं। वो अभी कजे के रहा था कि ममना आ गई। उड़े बेटा तुमने उठने में इतनी देर कर दी, मेरी दवाई का टाइम हो गया था तो बेचारे एहसन ने नाश्ता बना दिया। वो उनकी बात पर शर्मिंदा हुई थी। इसे एहसन की निगाहें अजीब सी लगे हैं। वो इसे वहां से हटाकर लंच की तैयारी करने लगी। इस दौरान एहसन ने किचन में आकर इससे फ्री होने की कोशिश की, मगर इसने इसे इग्नोर किया। रात को वो अपने कमरे में बैठी हादी से बात कर रही थी कि दरवाजे पर दस्तक आ तो इसने हादी को थोड़ी देर बाद कल करने को कहा और दरवाजे पर खड़े एहसन को देखकर हैरान आवा। भाभी आपका कमरा तो बहुत अच्छा सीट किया है अपने। वो कमरे में घुसते बोला तो अर्श ने बमुश्किल अपना गुस्सा कंट्रोल किया। एहसन भाई आपको कोई काम था? वो मुस्कुराते।
इसकी तरफ मुड़ा। उड़े में तो बस ऐसे ही आ गया, सोचा हादी नहीं है तो आपको कंपनी दी दो। वो गुस्से से इसकी तरफ मुड़ी, प्लीज इस किस्म की फजूल बातें मत करें आप और जाए यहाँ से। वो इसके करीब आया तो वो डर कर पीछे हुई। गुड नाइट। वो कमरे से गया तो इसने फौरन लाक लगाया, फोन देखा जो कब से रंग कर रहा था। अर्श ने खुद को कंपोज किया, वो हादी को परेशान करना नहीं चाहती थी। तुम काल क्यों नहीं उठा रही थी, तुम ठीक तो हो ना? वो घबराते बोला, मैं ठीक हूं, बस मम्मा ने बुलाया था। वो अपनी आवाज की लर्जिश पर काबू पाते बोली, मैं वीडियो कॉल करता हूं। वो मुस्कुराते इसके सामने आई तो हादी को अतमन्नान हुआ। हाशिर से भी इसकी सलाम दुआ आनी कहीं गई थी तो हादी ने उनसे फिर बात करवाने का कहा। एहसन यहीं रह रहा था, इसे अच्छा नहीं लग रहा था मगर इसने कुछ नहीं कहा। मगर मम्मा और गुड़िया भी इससे कम बात कर रही थे। तीसरे दिन इसने घर जाने का सोचा और मम्मा से इजाजत चाही तो वो गुस्सा हो गई। तो इसे हैरत, मम्मा अगर आप मना कर रही हैं तो मैं नहीं जाती। वो खत पर काबू पाते बोली, नहीं अब जाओ वरना शौहर के आते ही शिकायतें शुरू कर देनी है। वो अपने कमरे में आ गई और तैयार है कर उन्हें खुदा हाफिज किया, जिसका उन्होंने जवाब भी नहीं दिया। इसे बहुत बुरा लगा था मगर वो खामोश रही। वो दो दिन वहां रही थी। आज हादी को गए हफ्ता हो गया था और वो इसकी कमी शिद्दत से महसूस कर रही थी। वो भी इसे बहुत मिस कर रहा था और उसके मैके जाने पर खुश था। अर्श ने ममना वाली बात इस से छपाई थी। बाबा ने इसे आज रुकने को कहा तो वो रुक गई और दूसरे दिन इसकी शाम को वापसी आ तो भाई इसे दरवाजे पर छोड़ गया। इसने भी ये सोच कर फोर्स नहीं किया कि ममना कुछ ऐसा वैसा ना कि इसके सामने वो गया तो इसने बैल बिजाई मगर किसी ने दरवाजा नहीं खोला। इसे घबराहट होने लगी। मौसम भी खराब हो रहा था। वो आधे घंटे से बैल दी रही थी। फिर इसे कॉल करने का ख्याल आया तो इसने फौरन सेल फोन निकाला और पहले मम्मा को फिर गुड़िया को कॉल करने लगी मगर कोई नहीं उठा रहा था। वो थक हार कर वहीं बैठ गई। इसे अब उन दोनों की फिक्र हो रही थी। अचानक इसके सेल पर मम्मा की कॉल आई जो इसने फौरन रिसीव की। वो बेबसी से दरवाजे को देखते वहीं बैठ गई। इसे कुछ समझ नहीं आ रहा था वो क्या करे। घर वापस भी नहीं जा सकती थी, वो लोग क्या सोचेंगे। इसने घर के लैंडलाइन पर कॉल की तो मम्मा ने रिसीव की। मम्मा अब दरवाजा क्यों नहीं खोल रहे, अब ठीक तो हैं? वो परेशानी से बोली, जैसे आई हो वैसे ही चली जाओ लड़की, तुम्हारी इस घर में कोई जगह नहीं है। वो उनकी बात पर साकित हुई। मम्मा अब ये क्या कह रही हैं, आप मजाक कर रही हैं न? वो अपनी आंखों से बहने वाले इंसाहे साफ करते बोली, अब ये दरवाजा तुम्हारे लिए कभी नहीं खिलेगा। उन्होंने सर लहजे में कहा, मम्मा मैं हादी की बीवी हूं, इस घर पर मेरा पूरा हक है। वो रोते बोली, ये घर मेरा है, जिसे चाहो रखूं जिसे चाहो निकाल दूं, मेरी मर्जी। तुम बैठी हादी का इंतजार करो और बार बार कॉल करके डिस्टर्ब मत करो हमें। वो बेयकीनी से मोबाइल की सयाह स्क्रीन को देख रही थी। मम्मा ऐसा कैसे कर सकती हैं मेरे साथ? वो खुद में बड़बड़ाई और वापस अपने माँ बाप के घर जाने को उठी। वहां जाकर उसका हादी से बात करने का इरादा था।
उनकी इतनी हिम्मत के तुम्हें घर आने नहीं दिया। अजलान इसका भाई गुस्से से बोला। बाबा ने इसे डांट कर चुप करवाया था। अर्श बेटा सब ठीक हो जाएगा, तुम परेशान मत हो, हादी से बात अ तुम्हारी उनकी बात पर उसने नफी में सर हिलाया। तुम आराम करो और हादी से बात करो, देखो वो क्या कहता है। उन्होंने इसे साथ लगाए कहा। वो उठकर अपने कमरे में आकर बैठ गई और हादी को कॉल करने लगी, मगर इसका फोन बंद जा रहा था। इसने मोबाइल बेड पर फेंका और सर दोनों हाथों में थामे बैठ गई। सब ठीक हो जाएगा बाजी, अब परेशान ना हो। इसकी छूटी बहन समन ने कहा तो वो इसके गिले लगकर रोना शुरू हो गई। रात को देर से इसने हादी से कांटेक्ट न होने पर आखिरकार हाशिर को कॉल की, जिसने दूसरी रंग पर ही कॉल रिसीव कर ली। अब प्लीज मेरी हादी से बात करवा दें। हाशिर को इसकी आवाज की नमी सात समंदर पार भी महसूस हो गई थी। अब ठीक तो है न, किया हुआ है? वो बेचैनी से बोला तो इसने रोते इसे सब बता दिया। वो लब भयंचे इसे सुनता रहा। अब प्लीज मेरी हादी से बात करवाएं, मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा, वो बेबसी से बोली और उसकी ये बेचैनी हाशिर ने सात समंदर पार होने के बावजूद नोट की थी। मैं आपकी हादी से बात करवा दूंगा जब वो आएगा, आप रिलैक्स रहें, एक प्रामिस में इसे जल्द से जल्द वापस भेजता हूं। इसकी बात पर अर्श को हौसला हुआ था। मुझे समझ में नहीं आ रहा वो मेरे साथ ऐसा क्यों कर रही है, और अगर उन्होंने हादी को मेरे बारे में कुछ गलत बता दिया तो मैं कहाँ जाऊंगी। वो रोते हुए बोली, प्लीज अब टेंशन मत लें, हादी कोई छोटा बच्चा नहीं है, इसे आप पर यकीन होगा। वो पता नहीं क्यों इसे हौसला देता जा रहा था। आप सच के रहे हैं ना वो मुझ पर ट्रस्ट करेंगे ना। वो बेचारगी से बोली, हंड्रेड परसेंट वो आप पर ट्रस्ट करेगा। वो इसे समझाते कॉल डिस्कनेक्ट करके फोन हाथ में लिए बैठा रहा। तुझे क्या हुआ? हादी ने इसके सामने वाले सोफे पर बैठते कहा तो हाशिर ने इसे देखा। तुम्हारी अपनी मिसेस से बात। वो इसकी बात पर मुस्कुराता सोफे पर लेटा। तुम उसका नाम ले सकते हो क्या? सारी जिंदगी मेरी मिसेस कहोगे? हाशिर ने इसे घूरा। तुम सीधी बात का सीधा जवाब नहीं दी सकते? हादी ने हंसते हुए सर नफी में हिलाया। तुम कल पाकिस्तान जा रहे हो? वो हैरत से उठ कर बैठा। क्यों, खैरियत? हाशिर अपना फोन देखते खड़ा हुआ। मैं भी चल रहा हूं, फुफ्फो भी कह रही हैं तो चलते हैं। वो कंधे उचकाए बोला। आनी राजी हो गईं? वो खुशी से बोला। हाँ, मैंने उन्हें फोर्स किया है, मगर वो इस्लामाबाद में होंगी, तुम उन्हें कराची जाने के लिए फोर्स नहीं करोगे? वो इसे वारन करते बोला। इस्लामाबाद तक आने दो, आगे मेरी मोहब्बत में आएंगी। वो अपना फोन उठाने लगा तो हाशिर ने ले लिया। अपनी पैकिंग करो और मिसेस को जाकर सरप्राइज देना। वो कहते इसका फोन ली गया। खुद शादी मत करना तुम, अब जरा तुम चुल्लू पाकिस्तान देखना कैसे शादी करवाता हूं तुम्हारी। वो इसे घूरता अपने कमरे में आ गया। वो इसे कुछ भी बताकर परेशान नहीं करना चाहता था। इसने अर्श को अपने आने का बता दिया था और हादी को फी अलहाल कुछ बताने से मना किया था, जिस पर वो राजी हो गई थी। अब वो बेचैनी से इसके आने का इंतजार कर रही थी। इसे यकीन था वो आकर सब कुछ संभाल लेगा।
सुबह इसने बाबा को हादी के आने का बताया तो उम्मी बाबा दोनों मत मान आई, बेटा देखो हादी जो भी कहे इसकी बात मानना, क्योंकि लड़की का असल घर उसके शौहर ही का होता है, अगर जरा सा झुकने पर रिश्ते बच जाते हैं तो अच्छी बात है ना। उम्मी ने इसे प्यार से कहा तो इसने सर इस बाब में हिलाया। वो उन्हें कैसे बताती कि वो हादी के लिए कुछ भी कर सकती है, किसी के सामने झुक भी सकती है। इन लोगों ने आनी की वजह से इस्लामाबाद की फ्लाइट ली थी। अभी कुछ देर बाद हादी और अशर को निकलना था। उन लोगों ने आनी के साथ खाना खाया, फिर एयरपोर्ट के लिए निकले। तुम आनी के पास रहते यार, वो अकेली होगी, हादी ने इसे कहा। उनकी तुम टेंशन मत लो, मुझे तुमसे बहुत ज़रूरी बात करनी है, मगर प्रामिस करो तुम कोल रहोगे। हादी ने इसकी बात सुनकर अपना सर हाथों में गिरा लिया तो हाशिर ने इसके कंधे पर तसल्ली के लिए हाथ रखा। हादी अब जो भी करना है तुम्हें करना है, वो तुम्हारी जिम्मेदारी है। हादी ने लब भयंचे सर इस बाब में हिलाया। अर्श के बारे में सोचते ही इसे अपना दिल डूबता महसूस हो रहा था। हाशिर में कैसे इसका सामना करूंगा यार, मैंने हमेशा उनको इतनी इज्जत दी है, फिर भी वो औरत। हादी ने गुस्से से अपनी मुट्ठियां भी नुची। हादी अब पहले तुम अपनी मिसेस के पास जाओ, बाकी बाद में देखी जाएगी। वो कराची पहुंचते बोला और हादी को वहां भेजकर खुद होटल रवाना हुआ। वो लंच के बाद ऐसे ही रूम में लेटी आती कि इसे हादी की आमद का पत्ता चला। वो भागती और ड्राइंग रूम में आई। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ अंकल, मम्मा की तरफ से मैं मुआफ़ी मांगता हूँ। वो सर झुकाए बाबा से कह रहा था, आप अर्श को मेरे साथ भेज दे, मैं वादी करता हूँ आइंदी ऐसा नहीं होगा। अगर आप लोग कहेंगे तो मैं इसी अलग रखूंगा। बाबा ने मुस्कुराते सर नफी में हिलाया, हमें तुम पर पूरा भरोसा है बेटा, बस तुम हमेशा इसके साथ रहना। वो इसका कांधा थपथपाते बोले, मैं मरते दम तक इसका साथ दूंगा, एक प्रामिस। वो उनके गिले लगते पहली बार मुस्कुराया तो अर्श भी दरवाजे से पलटती मुस्कुराई। वो इसीलिए इसी होटल आया था जहां पहले लाया था, आज यहीं रहना है हमें जब तक मैं इस औरत से हिसाब नहीं लेता। वो गाड़ी पार्किंग में रोकते बोला तो उसके लहजे पर वो हैरान। एक एम सारी वो कमरे में आया तो उसके दोनों हाथ थामता बोला तो अर्श ने रोते हुए इसके सीने पर सर रख लिया। मुझे बहुत डर लग रहा था हादी, मुझे लगा आप मुझ पर यकीन नहीं करेंगे। वो सर उठाते बोली तो हादी ने सर नफी में हिलाए इसे खद में भींच लिया। तुम आज मत जाओ, कल आराम से जाकर बात कर लेना आंटी से, वरना फिर अलग घर का ऑप्शन तो मौजूद है, तुम अपनी मिसेस के साथ दूसरे घर शिफ्ट हो जाना। शाम को हाशिर इसे फोन पर समझा रहा था, तुम ठीक के रहे हो, शायद अभी अर्श भी कुछ डिस्टर्ब है। हादी ने हामी भरी थी। अच्छा तुम रात डिनर हमारे साथ कर लो ना। हादी ने ऑफर की जरूर करता मगर कुछ जरूरी काम है, तुम लोग इंजॉय करो और हाँ टेंशन मत लेना। हाशिर ने इसे समझाते फोन बंद किया और गहरी सांस लेकर आसमान को देखा और सोचने लगा। हादी ने खाना भी बराए नाम ही खाया था, और काफ़ी ऑर्डर करके वो अर्श का इंतजार करने लगा जो फ्रेश होने गई थी। वो खिड़की में खड़ा मम्मा के बारे में सोचने लगा। इसे जाने से पहले यही टेंशन थी। वो हाशिर के सामने भी नॉर्मल रिएक्ट कर गया था, मगर उसके अंदर एक तूफान था जो कहाँ आना था इसे पता था। अचानक वो अपनी सोचों से चौंका था क्योंकि अर्श ने इसे पीछे आकर हक किया था तो वो दिल से मुस्कुराया। हादी अब परेशान मत हो, अगर आप कहेंगे तो मैं मम्मा से मुआफ़ी मांग लूंगी। इसकी बात पर हादी ने इसका हाथ थाम कर इसे अपने सामने किया। अर्श में कभी भी तुम्हें किसी के सामने झुकने नहीं दूंगा, ये बात मेरी हमेशा याद रखना। वो इसका चारा दोनों हाथों से थामता बोला। वो मोहब्बत से इसे देखने लगी। अब बहुत अच्छे हैं वो नम आवाज में बोली। अभी थोड़ी देर बाद तुम कहोगी अब बहुत बुरे हैं, वो शरारत से बोला तो इसने सर नफी में हिलाते इसके हाथों को थाम कर लबों से लगाया तो हादी ने इसे उठा लिया। वो उड़े उड़े करती रह गई। हादी ने इसे बेड पर लुटाया और इस पर झुका था कि दरवाजा नोक हुआ। हादी ने बदमजा है कर दरवाजे को देखा और सीधा होने लगा था कि अर्श ने शर्ट का कॉलर पकड़कर रोका। ये क्या कर रही हो, देखने तो दो कौन है, वो इसे घूरता बोला तो इसने शरारत से सर नफी में हिलाया और उसके लबों पर उंगली रखी। अभी तुम्हारी इस हरकत का आकर जवाब देता हूं। वो कॉलर छुड़ाता इसे वारन करते उठा तो वो हंस दी। वो काफी टेबल पर रखते इसकी तरफ मुड़ा। हाँ तो अब बताओ किया था। वो इसके बेड पर आने से पहले वो दूसरी तरफ से उतर गई थी। हादी फौरन इसी साइड से उतरा और इसी पकड़ना चाहा तो वो हंसती आ दूसरी तरफ भागी। हादी ने मुस्कुराते इसे देखा और उसकी तरफ कदम बढ़ाने लगा और वो पीछे होते होते दीवार से जा लगी तो हादी ने दोनों हाथ दीवार पर रखे इसकी फरार का रास्ता बंद किया और उसके लबों पर झुका अपनी प्यास बुझाने लगा। आज इसके लम्स में शिद्दत थी। अर्श ने इसके कंधों को थाम लिया। थोड़ी देर बाद हादी ने इसी देखा जिसने अपना सुर्ख चेहरा झक लिया था। हादी ने इसके पेशानी पर लब रखे और इसे लिए बेड पर आया और इसे लिटाकर इस पर झुका इसकी आंखों में देखता रहा। इसकी आंखों में एक अजीब सा तासुर था जिसे वो कोई नाम नहीं दी पाई थी। क्या हुआ हादी? अर्श ने इसके गाल पर हाथ रखे कहा तो हादी ने मुस्कुराते सर नफी में हिलाया और इसे अपनी बाहों में भींच लिया। वो एक नजर सुई अर्श पर डालता इस पर चादर ठीक करता अपना लैपटॉप उठाए सोफे पर आया और थोड़ी देर सोचने के बाद टाइप करना शुरू किया। सुबह अर्श की आंख जरा देर से खिली थी और वो इसे कमरे में न पाकर फ्रेश होने के लिए उठी तो साइड पर नोट लिखा रखा था, तुम नाश्ता करके तैयार हो जाओ, मैं जल्द आता हूं। वो मुस्कुराते वॉशरूम की तरफ बढ़ी। तुम तो इतनी जल्दी नहीं आने वाले थे, फिर अचानक कैसे खैरियत? मम्मा ने इसे देखते कहा। वो उन्हें देखते सोफे पर बह गया। किया आपको अब भी लगता है मुझे आने की जरूरत नहीं थी? वो तंजिया बोला। ओहो तो बीवी की वकालत करने आए हो, उन्होंने चुपते लहजे में कहा। वो तो आपकी ही पसंद थी ना मम्मा, फिर क्यों किया अपने इसके साथ ऐसा?
वो दुख से बोला, हाँ मुझे लगा था वो अच्छी लड़की है, मगर मेरा अंदाज़ा गलत था। वो लापरवाही से बोले तो इसने बमुश्किल सब्र किया, मेरी मानो तो इसे छोड़ दो, तुम इससे ज्यादा अच्छी लड़की डिजर्व करते हो। वो उन्हें हैरत से देखने लगा जैसे पापा को ऑब्जर्व करती थी। मेरी उम्मी नहीं। इसकी बात पर उन्होंने इसे गुस्से से देखा, ऐसे क्यों देख रही है, क्या आपको लगता है मैं अपनी माँ के साथ किया ज्यादती भूल गया हूँ? वो खड़ा होते हुए बोला, ये तुम किस लहजे में बात कर रहे हो अपनी माँ से? उन्होंने गुस्से से कहा, माँ नहीं सौतेली माँ नहीं हैन अब मेरी माँ वो चलाया था, तुम इस घटिया नीच लड़की के लिए मजह पर चला रहे हो। वो हैरत से बोले, वो लड़की बीवी है मेरी और आप अब इसकी टेंशन मत लें, वो इस घर में कभी कदम नहीं रखे गी, कम से कम मेरे जीते जी नहीं। वो दुख से बोला, मम्मा पंद्रह साल का था जब पापा की डेथ आ, तब सी इस घर की जिम्मेदारियां उठाता आया हूं, अपने भी सिर्फ इसीलिए बुर्दिश किया कि आपको मेरी बहुत जरूरत थी। वो दुखी लहजे में बोला, शादी भी अर्श से सिर्फ आपकी वजह से की, तो फिर अगर मैं इसके साथ पुरसुकून जिंदगी गुजारने की ख्वाहिश रखता हूं तो इसमें क्या गलत है? वो भराई आवाज में बोला, लेकिन अब नहीं, मैं अब सिर्फ अपने लिए जीऊंगा। ये इस घर के पेपर्स हैं जो मैंने आपके नाम कर दिया है। वो अपने कोट से पेपर्स निकाल कर टेबल पर रखने लगा, और ये मेरे बिजनेस अकाउंट में जितना भी अमाउंट है ये इसका चेक है। वो चेक भी उन्हीं कागजात पर रख कर सीधा हुआ, और देख ले मैं इस घर से कुछ भी नहीं ली जा रहा। वो अपनी आंखों में आई नमी साफ करते दुख सी मुस्कुराया। तुम जज्बात हो रहे हो, मम्मा ने सुकून से बैठते कहा। तो वो एक नजर उन्हें देखता सीढ़ियां चढ़ता अपने रूम में आया और अपने और अर्श के डॉक्यूमेंट्स उठाने के साथ साथ इसने अर्श को मैके की तरफ से मिलने वाला जेवर उठाया, बाकी सब कुछ वहीं छोड़कर नीचे आया। इसे सामने गुड़िया खड़ी नजर आई जिसको इसने अपनी बहन से ज्यादा बेटी समझा था। इसने आगे बढ़कर उसके सर पर हाथ रखा और वहां से निकल आया था। गाड़ी में बैठकर इसने एक आखिरी नजर इस घर पर डाली जिसे इसने इतनी मेहनत और लगन सी बनाया था, और आगे बढ़ गया। ड्राइव करते हुए इसके कानों में इसके मरते हुए बाप की आवाज थी जिन्होंने इसे बहनों की जिम्मेदारी उठाने को कहा था और उसने उठाई भी थी। इसके सेल पर हाशिर की कॉल आ रही थी। इसे पता नहीं क्यों बहुत रोना आया था। हादी तो ठीक है ना, वो इसके हेलो कहने से समझ गया था। हाशिर तुम जानते हो ना मैंने अपनी जिम्मेदारियां अच्छे से निभाई हैं, वो रोते हुए बोला। तो हाशिर का दिल कांप उठा था। देख हादी तो अभी ड्राइव पर है ना, आराम से आओ, मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा हूं, वो नरमी से बोला। देखो हाशिर अगर मुझे कुछ हो जाए तो प्लीज। अर्श आगे से आते ट्रक को देखते इसने बात अधूरी छोड़ी थी और बमुश्किल इसे क्रॉस किया। वहां हाशिर की जान पर बन आई थी। हादी हादी तो सुन रहा है मुझे, वो चिल्लाते बोला। हादी ने घबराते नीचे गिरे हुए फोन लेने के लिए झुका तो सामने आते डंपर से गाड़ी को ना बचा सका और एक धमाका हाशिर के कान में हुआ जिससे इसके हाथ से फोन गिरा था और वो पागलों की तरह भागा था।
हादी अर्श ने इसका नाम नींद में लिया था और फौरन इधर उधर देखा। वो काफी देर से हादी का इंतजार करते हुए सोफे पर ही बैठे बैठे इसकी आंख लग गई थी। इसे लगा हादी इसे बुला रहा है। इसने उठकर चेहरे पर पानी डाला और इसे कॉल करने लगी जो उठा ही नहीं रहा था। वो बेबसी से अपने फोन को देख रहा था जिसे वो हाथ बढ़ाकर उठा नहीं पा रहा था। इसे अपने आसपास लोगों का हुजूम नजर आ रहा था जो इसने बमुश्किल आंखें खोले देखा। अर्शश इसने बेबसी से इसका नाम लिया और फिर उसकी आंखों में अंधेरा बढ़ने लगा। हाशिर इसे फोन कर रहा था कि वहां किसी आदमी ने इसे एक्सीडेंट का बताया। सर हम उन्हें करीबी हॉस्पिटल ले जा रहे हैं, आप वहीं आ जाएं। हाशिर रीश ड्राइव करता हुआ वहां पहुंचा था। हे हादी, तुम्हें कुछ नहीं होगा, वो खत से बोलता आ रहा था और जैसे ही इमरजेंसी वार्ड में पहुंचा हादी अपनी आखिरी सांस ले चुका था। इसने पथराई आंखों से अपने जान से प्यारे दोस्त को देखा जिसकी एक छींक पर उसकी जान पर बुनती थी। आज पूरा लहू लहा है, इसके सामने बेजान पड़ा था और ऐसे सोया था कि कभी उठना ही नहीं है। हाशिर ने कांपते हाथों से इसका चारा थामा जो बर्फ की तरह सर्द था। इसने झक कर उसकी पेशानी पर लब रखे और सीधा हुआ। शाम होने वाली थी मगर उसका हादी से राब्ता नहीं हुआ था। दरवाजे पर दस्तक आ तो वो खुशी से उठी और दरवाजा खोला मगर अपने सामने अजलान और बड़े बहनोई को देख कर हैरान आ शाल लो तुम और चुल्लू हमारे साथ। इसने अजलान भाई को देखा जिनकी आंखें सुर्ख हो रही थीं। भाई हादी की बात हो गई है, बाबा से मैं खुश हूं उनके साथ, वो उन्हें बताने लगी। अर्श बेटा अब चुल्लू हम बाद में बात करेंगे इस टॉपिक पर उसके बहनोई ने प्यार से कहा मगर हादी को बुरा ना लगे। वो डरते डरते बोली तुम्हें समझ में नहीं आ रही बात कहा है चुल्लू तो मतलब चुल्लू। अजलान के डांटने पर वो मोहे बनाती अपनी चादर ओढ़कर आई और खामोशी से गाड़ी में बैठकर हादी को मैसेज करने लगी। इसने गाड़ी रुकने पर हैरत से बाहर देखा। ये तो उनका घर था मगर वहां इतने लोग क्यों थे? इसका दिल अनजाने खौफ से कांपा था। अजलान ने इसे गाड़ी से उतार कर बाहों के घेरे में लिया। इसे सामने हाशिर खड़ा नजर आया जिसने नजरें मिलते ही चराई थी। इसने हादी को ढूंढना चाहा। भाई हादी कहाँ है? वो अजलान के साथ चलते सहम कर बोली। इसे बहुत डर लग रहा था। अजलान की आंखों से बहने वाले इंसाहे ने इसे साकित किया था। इसने जैसे ही अंदर हाल में कदम रखा वहीं रुक गई। मम्मा जोर से रो रही थी। सामने पत्ता नहीं किसकी मैयत रखी थी। इसने फिर उधर उधर हादी को डेवंडे फिर सीढ़ियों की तरफ बढ़ी ताकि इसे अपने बेडरूम में देख सके। कहाँ जा रही हो अर्श? आयशा आपी ने इसे रोका। वो भी रो रही थी। मैं हादी को देखूं बेडरूम में होंगे वो। अपना हाथ उनसे छुड़ाते बोली और सामने देखने से गुरेज़ किया। उधर आओ। वो इसे जबरदस्ती खींचते इस तक ले आए। आपी प्लीज छोड़ी, मुझे नहीं देखना। वो रोते हुए बोली। देखो अर्श, ये तुम्हारा हादी है, आखिरी बार देख लो फिर कभी वापस नहीं आएगा। अर्श ने अपने कानों पर हाथ रख लिए थे मगर नजर जैसे ही इस कफन में लिपटे वजूद पर पड़ी वो इसके करीब आई। हादी, इसने इसे पुकारा। हादी ये कैसा मजाक है, उठे प्लीज, सब क्या सोचेंगे। वो अपने इंसाहे साफ करते बोली। इसने एक नजर मम्मा को देखा जो बहुत रो रही थी, फिर गुड़िया और मानूर को। हादी सबको रोता देखकर मजा आ रहा है आपको। वो इसे फिर बुलाने लगी। ये सित्ता ये सित्ता। इसकी आवाज चीखों में तब्दील हो गई थी मगर वो जो इसकी एक आवाज पर।
सामने होता था, इससे बहुत दूर जा चुका था जहां से इसकी वापसी नामुमकिन थी। रात का अंधेरा हर सो फैला हुआ था। तदफीन के बाद सब लोग चले गए थे, बस वो अकेला इस नई कब्र के सामने बैठा था। तुम्हें जरा भी शर्म है हादी, तो ने वादी किया था ना कि तुम कभी दोस्ती नहीं तोड़ोगे, फिर क्यों किया तुमने ऐसा? वो रोते हुए बोला था। हाशिर का जब्त यहाँ खत्म हुआ था और वो हिचकियों से रो रहा था। तो जानता है ना कितनी मोहब्बत करता हूँ तुमसे, मैं कैसे जीऊंगा तुम्हारी बगैर, तो मेरा एक ही दोस्त था और फुफ्फो उनको कौन संभालेगा। पहले किया उन्हें कम कह थे कि तुमने भी उनको तोड़ दिया। वो इसे शिकवे करता रहा मगर जवाब कोई नहीं आया था। अर्श की तबीयत खराब हो गई तो डॉक्टर ने इसे नींद का इंजेक्शन दिया था। उसके घर वाले वहीं थे, इसके साथ उम्मी का तो रो कर बुरा हाल था, अपनी बेटी की हालत उनसे देखी नहीं जा रही थी। इसे अपने चेहरे पर एक जाना पहचाना लम्स महसूस हुआ। जान देखो मैं तुमसे मिलने आया हूं, वो सरगोशी में बोला तो अर्श ने आंखें खोलकर इसे देखा। हादी वो इसका नाम लेती इसके सीने से लगी रोने लगी। अब कहाँ चले गए थे? हादी ने मुस्कुराते इसका सर अपने सीने से उठाया। मुझे तो जाना था मगर तुमने ये क्या हालत बना ली है। वो इसके आंसू साफ करता बोला, अपना ख्याल रखो, मैं तुम्हारी पास ही हूं। वो इससे हाथ छुड़ाता इससे दूर जाता रहा। हादी वो चीखते उठी तो उम्मी ने इसे गिले लगाया। उम्मी वो आए थे, अभी मुझसे बात कर रहे थे, वो रोते हुए बोल रही थी। फुफ्फो प्लीज अब थोड़ा सा लें, फिर दवाई भी तो लेनी है ना। वो उन्हें प्यार से बोला। हाशू मुझे अब नहीं जीना, मेरा जवान बच्चा जाकर मनो मिट्टी तले सोया है, मुझे भी अब नहीं जीना, वो रोते हुए बोल रही थी। हाशिर ने बमुश्किल खुद को संभाला। फुफ्फो प्लीज मेरे लिए। वो उन्हें जबरदस्ती दवा खुला कर सुला कर वहीं सोफे पर बैठ गया। फुफ्फो इस्लामाबाद से कराची आई थी हादी को आखिरी बार देखने, वो भी घर के बाहर इसे देखकर वो वहीं से घर पलट आई थीं। इस घर में उन्होंने कदम नहीं रखा था जिस घर में उनकी बहन की इज्जत नहीं की गई थी। आज सोइम था, वो अपने कमरे में ही थी। रू रू कर उसकी हालत बुरी हो गई थी। अभी इसकी शादी को तीन माह भी नहीं आई थे कि वो बीवा हो गई थी। वो सर पर दुपट्टा ओढ़े, आंखें मूंदी बेड पर बैठी थी। सारा दिन लोगों का आना जाना लगा हुआ था। अभी थोड़ी देर पहले वो सिलसिला थमा था। अभी इसके घर वाले भी जाने को तैयार थे। उम्मी इसके साथ रहने वाली थी। इसने आहट पर आंखें खोली तो ममा इस के सामने खड़ी थी। मम्मा वो खड़ी हो गई, तुम अपने माँ बाप के साथ अभी के अभी चली जाओ, मजह से तुम्हारी मनहवस शक्ल अब बुर्दिश नहीं हो रही। वो हैरत से उन्हें देखने लगी। मन्ना अब ये वो सदमे से बोल भी नहीं पा रही थी। तुम अब क्या करोगी यहाँ रहा कर, मेरे हादी को तो मार दिया, अब किसे मारना है? वो नफरत से बोले। ममा प्लीज ऐसा मत करें, मुझे मेरे हादी से दूर मत करें, यहाँ उनकी खुशबू है। वो उनके आगे हाथ जोड़ते बोली। अर्श किया कर रही हो ये, उनके सामने गिड़गिड़ा रही हो जिनको अपने जवान बेटे की मौत का भी एहसास नहीं है। अजलान ने आकर रोती हुई अर्श को अपने साथ लगाया। भाई मुझे कहीं नहीं जाना, ये मेरे हादी का घर है। वो रोते हुए बोली, अभी इसी वक्त चली जाओ।
यहां से वो अजलान के सहारे चलती हुई बाहर आई और रोते हुए आखिरी बार इस घर को देखा जहां इसकी यादें थीं। हाशिर ने सर दोनों हाथों में थाम लिया, इसे यकीन नहीं आ रहा था वो औरत अर्श के साथ ऐसा कर सकती है। वो वहां से उठा और गाड़ी हादी के घर की तरफ मोड़ी। वो इसके सामने हादी की बातें किए रोए जा रही थी। आंटी हादी की बीवी कहाँ है? इसकी बात पर वो गुड़बड़ा गई। वो अभी सुई है बेटा, इद्दत में है ना, तुमसे नहीं मिल सकती। वो गह से उन्हें देखने लगा। आंटी मुझे पता है वो कहाँ है, आप ऐसा कैसे कर सकती हैं? इसके साथ वो दुख से बोला। वो खामोश रही। एक बार तो सोचा होता हादी के बारे में अपने आंटी इसका कफन भी मेला होने नहीं दिया और उसकी बीवी को बेघर कर दिया। वो खड़ा हो गया। मुझे आज हादी पर रहम आ रहा है कि वो अब जैसे लोगों के पीछे रहता था। मुआफ कीजिएगा, आप लोग इंसान खुलाने के लायक नहीं हैं। वो गुस्से से कहता वहां से चला आया था। मैं जानता हूं तुम बहुत तकलीफ में होगे क्योंकि तुम्हारी मोहब्बत तकलीफ में है, मगर हादी में वादी करता हूं मैं इसे इसका हक दिलवाऊंगा। वो इसकी कब्र पर बैठा इससे बातें कर रहा था। वो अभी मगरिब की नमाज पढ़कर फारिग हुई और वहीं बह कर रोने लगी। क्यों हादी, आपको मेरा भी ख्याल नहीं आया? मैं कैसे रहूंगी आपके बना, मुझसे नहीं जिया जा रहा आपके बना। वो घुटनों में चारा दिए रो रही थी कि किसी ने आकर उसके कंधे पर हाथ रखा तो इसने चारा उठाया। नहीं मेरी जान, वो तुम्हारी आंखों में ये इंसाहे नहीं देख सकता था। वो इसके इंसाहे साफ करते बोले तो वो आनी कहते इनके गिले लगी रोने लगी। उनमें से इसे हादी की खुशबू आ रही थी। वो उनके साथ खामोशी से बैठी थी और उनका दिल खून के इंसाहे रो रहा था। ये वो लड़की लग ही नहीं रही थी जिसकी तस्वीरें इसने हादी के फोन में देखी थीं। आनी प्यारी है ना मेरी अर्श। वो उनके कंधे पर सर रखे बोला, बहुत प्यारी है, तुम मिलाने लेकर आते ना इसे। उन की बात पर वो मुस्कुराया। इसका पासपोर्ट नहीं बनाना वरना मैं खत भी इसे छोड़कर नहीं आता। आनी ने इसके सर पर प्यार किया था। वो चौंक कर हाल में वापस आई थी। तुम अपना ख्याल रखना, मैं तुम्हें कॉल करती रहूंगी। वो इसके सर पर प्यार करते बोले तो इसने नम आंखों से सर इस बाब में हिलाया। अच्छा अंकल चलते हैं। वो अर्श के बाबा से बोला तो उन्होंने शफकत से इसके कंधे पर हाथ रखा। मैं अब सबसे हाथ जोड़कर मुआफी मांगती हूँ, जो इस घर में अर्श के साथ हुआ वो बहुत गलत था। हाशिर सर झुकाए खड़ा था। नहीं बहन, इसमें आपका क्या कसूर है, शायद मेरी बच्ची की किस्मत में ये सब लिखा था। बाबा ने दुख से कहा। हाशिर ने दुख से उन्हें देखा। वो बाहर आया तो गाड़ी में बैठने से पहले अजीब एहसास के तहत ऊपर देखा जहां इसे किसी का साया नजर आया तो इसने फौरन नजरें झुका लें और गाड़ी में बैठ गया। फुफ्फो इससे अर्श की बातें करती रहें और वो बस हों हाँ में जवाब देता रहा। बिछड़ा कुछ इस अदा से कि रुत ही बदल गई। एक शख्स सारे शहर को वीरान कर गया। वो रात को खिड़की में खड़ा चांद को देख रहा था और उसके दिल और दिमाग में क्या था वो खुद भी नहीं जानता था। कल वो फुफ्फो के साथ इस्लामाबाद वापस जा रहा था। अब इस शहर में इसका कोई नहीं था। वो इस शहर में आता ही हादी के लिए था। लोग कराची को रोशनियों का शहर कहते हैं, मगर हाशिर की जिंदगी में ये शहर अंधेरों के अलावा कुछ नहीं लाया था। आज इसकी मुलाकात हादी के वकील से आती, वहीं इससे पता चला कि हादी ने अपना सब कुछ अपनी मासोतेली माँ के नाम कर दिया था। इसे पता था हादी जज्बाती था, मगर इतना बड़ा फैसला वो कैसे कर सकता था। इसे अपनी बीवी के बारे में सोचना चाहिए था। अब वो ये सोच कर परेशान था कि अर्श की सेफ्टी के लिए वो क्या करे। वो कमरे की टेरेस में खड़ा था कि वो इसके लिए काफ़ी लाई, तुम काफ़ी बहुत अच्छी बनाती हो जान। वो इसे कभी कभी अर्श नहीं जान कहता था। वो इसकी बात पर मुस्कुराती पलटने लगी थी कि इसने अर्श की कलाई पकड़ ली। हादी प्लेज छोड़ी, बहुत काम है। वो अपना हाथ छिड़ती बोली, अच्छा बहुत काम है। हाँ। वो इसके करीब आता बोला तो वो मुस्कुराती पीछे होने लगी। बाजी किया हुआ, कहाँ खो गई इसकी छोटी बहन ने इसका कांधा हिलाया तो इसने चौंक कर पहले आसपास देखा, फिर इसे देखा और दूसरी तरफ चारा मोरे लेट गई। इसकी आंखों से आंसू निकलकर तकिए में जज्ब होने लगे। हादी को गए महीना होने को था, मगर वो खुद को संभाल नहीं पा रही थी। हाशिर ने फुफ्फो के कहने पर अपना पूरा बिजनेस पाकिस्तान शिफ्ट किया था। वो ऑफिस से घर आया तो फुफ्फो के कमरे में आया जो रही थी तो वो उनकी तरफ बड़ा। हाशू आज मेरे बच्चे को गए अड्डिए महीने हो गए और मैं अभी तक जी रही हूँ, क्यों? वो इसके सीने से लगी रूढ़ी थी। प्लीज फुफ्फो खुद को संभाले, मुझे तकलीफ हो रही है। वो उनके आंसू साफ करता बोला, हाशू मेरी एक बात मानोगे? और उनकी बात सुनकर वो बेयकीनी से उन्हें देखने लगा। इसे लगा वो अगली सांस नहीं ली पाएगा। वो फौरन वहां से चला आया था। वो बेयकीन नजरों से उम्मी को देख रही थी। अभी अचानक इसकी तबीयत खराब हो गई थी जिसकी वजह से वो बेहोश हो गई और डॉक्टर ने जो कहा इस खबर पर सब खामोश थे। वो माँ बनने वाली थी हादी के बच्चे की माँ। वो मोहे घुटनों में छुपाए रोने लगी। आज अगर हादी इसके साथ होता तो कितना खुश होता। वो उम्मी के गिले लगी रोए जा रही थी। आज वो जल्दी ऑफिस के लिए निकला था क्योंकि इसे एक दो जरूरी कामों के बाद कराची जाना था। वो फुफ्फो से मिलकर बाहर आ गया। वो इसकी कब्र पर बैठी थी और फातिहा पढ़ने लगी। वो अपनी इद्दत पूरी होने के बाद हर जुमेरात को वहां आती थी। इसे किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ तो इसने पलट कर देखा। हाशिर ने अपनी नजरें झुका लें और आगे बढ़ा। अस्सलाम अलैकुम, कैसी हैं आप? वो नजरें झुकाए खड़ा रहा। मैं ठीक हूं, आप कैसे हैं? और आनी वो कैसी हैं? वो इसे देखते बोली। हाशिर वो इंसान था जिससे इसका हादी बहुत मोहब्बत करता था, तो वो भी इसकी दिल से इज्जत करती थी। वो भी ठीक हैं। वो इसे देखता कब्र की तरफ बढ़ा। वो इसके फातिहा मुकम्मल होने का इंतजार करने लगी। वो जल्द ही वापस आया और इसे कब्रिस्तान के बाहर रखे बेंच पर बैठ गई। वो बेंच के दूसरे कोने पर बैठ गई। दोनों के दरमियान खामोशी थी और नजरें सामने नजर आती हादी की कब्र पर थीं। मुझे उन्होंने कहा था कि मैं आप पर भरोसा कर सकती हूँ, वो नम आवाज में बोली। वो लब भयंचे खामोश रहा। वो इसे एक नजर देखती सर झुका गई तो हाशिर ने इसे देखा। सर पर काला दुपट्टा उड़े वो अपने हाथों पर नजरें जमाए बैठी थी। मम्मा ने ये सब क्यों किया? हादी ने कहा था उन्हें मुझे बहुत कुछ बताना है, मगर जिंदगी ने उन्हें मौका ही नहीं दिया। वो इसको देखते बोली, वो हादी की स्टेप मदर हैं। वो हैरत से इसे देखने लगी। हादी की मम्मा मेरी फुफ्फो थी। हादी के फादर ने अचानक दूसरी शादी कर ली जिसकी वजह से फुफ्फो ज्यादा जी नहीं पाई और उनकी डेथ हो गई। हादी बहुत दुखी हुआ था और वो अमरीका शिफ्ट हो गया। फिर जब उसके फादर बहुत बीमार रहने लगे तो हादी को वापस आना पड़ा और वो इस पर अपनी दूसरी वाइफ और दो बेटियों की जमींदारी डालकर इस दुनिया से चले गए और हादी की सारी जिंदगी उन।
जिम्मेदारियों की नज़र हो गई और जब उसने अपने लिए जीना चाहा तो जिंदगी ने इसका साथ नहीं दिया। वो खामोश हुआ तो वो अपने इंसाहे साफ करते उठ खड़ी आ वो भी खड़ा हुआ और दोनों खामोशी से बाहर आ गए। हाशिर ने आसपास कोई गाड़ी न पाकर उसके लिए अपनी गाड़ी का फ्रंट डोर खोला तो वो खामोशी से बैठ गई। रास्ता खामोशी से कटा था। हाशिर ने इसके घर के सामने गाड़ी रोकी तो वो इसे खुदा हाफिज करके चली गई और हाशिर ने भी गाड़ी आगे बढ़ा दी। फुफ्फो में हादी के कब्र पर गया था, वहां अर्श से मुलाकात। अब वो खाना खाते बोला, अच्छा कैसी है वो, तुमने इसका नंबर नहीं लिया? वो फौरन बोले, ठीक थी, अब का पूछ रही थी। वो नॉर्मल अंदाज में बोला, मैं ने इस दिन तुमसे कुछ कहा था। उनकी बात पर उसने खाने से हाथ रोक कर उन्हें देखा। हाशिर, इसमें क्या बुराई है, और ये सोचो हादी की बीवी थी। वो इसके हाथ पर हाथ रखे बोले, फुफ्फो में भी यही सोचता हूँ, वो मेरे हादी की मोहब्बत है, इसकी बीवा है, मैं कैसे इसके बारे में ऐसा सोच सकता हूँ। वो उनकी तरफ देखता बोला, और एक पिल के लिए मैं आपकी बात मान भी लूं तो रोज महशर में कैसे अपने जिगरी दोस्त का सामना करूंगा, किस मोहे से इसका सामना करूंगा। फुफ्फो खामोशी से इसे कह रही थीं, फुफ्फो प्लीज मुझसे वो सब करने को ना कहीं जो करने का मुझ में हौसला ना हो। वो बीबसी से बोलता खड़ा हुआ, ठीक है मत करो अर्श से शादी में तुम्हें फोर्स नहीं कर रही। वो उठकर उसके सामने आए, मेरा एक मशवरा है, इसे अब यहाँ से भी आज़ाद कर दो। उन्होंने इसके दिल पर उंगली रखे कहा और वहां से चली गईं, मगर वो अपनी जगह से हल नहीं पाया था। वो उनकी गोद में सर रखे रो रहा था और वो इसके बालों में उंगलियां चला रही थीं। फुफ्फो वो क्यों चला गया, मैंने इसकी वजह से अपनी मोहब्बत भी कुर्बान कर दी। मैंने जब अर्श को इसकी बीवी के रूप में देखा तो मैं अंदर से मर गया था, मगर मैंने सिर्फ हादी की वजह से खुद को मजबूत बनाया। वो खामोशी से इसे सुनती रहे। खुदा गवाह है फुफ्फो, मैंने कभी इसे बद्दुआ नहीं दी, हमेशा दोनों के खुश रहने की दुआ मांगी थी खुदा से, फिर क्यों वो दोनों अलग हो गए। वो सर उठाए बोला, बस मेरी जान, उन दोनों का साथ इतना ही लिखा था, इसमें किसी का कोई कसूर नहीं है। वो उसके इंसाहे साफ करती इसकी पेशानी चूमते बोले तो इसे सुकून आया था। वो अपनी वार्डरोब के लाकर में से वो एल्बम ले आया जिसमें इसने वो तस्वीरें मता हयात की तरह छुपाए रखी हुई थीं। इसे आज भी वो दिन याद था जब पहली बार इसने अर्श को देखा था। वो पाकिस्तान हादी से मिलने आया था और अमेरिका में मुकीम एक दोस्त के वालिद से मिलना था जो यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे, तो वो वहीं उनसे मिलने आया और वहीं पर उसने अर्श को देखा। वो इसके पीछे था। वो इसके साथ जो लड़की थी इससे बातें करते चल रही थी और ना चाहते हुए भी उनकी बातें सुनने लगा। हानिया, मुझे शादी से एतराज़ इस वजह से है कि मुझे अभी तक वो इंसान नहीं मिला जिसको देख कर मेरा दिल धड़के और वो भी मुझे देखकर बस मेरा हो जाए। इसकी बात पर हाशिर ने मुस्कुराते सर झटका और मुझे बिग इशू करवानी थी, मैं अभी आई। वो मुड़ी तो हाशिर की नज़र इस पर पड़ी। सर पर दोपट्टा लिए वो बना किसी मेकअप के भी बहुत खूबसूरत लग रही थी। वो सर झटका आगे बढ़ा मगर उसका पाकिज़ा हसन इसकी आंखों में बस गया।
था। वो हादी के साथ डिनर करते भी वो इसके बारे में सोच रहा था। ओ हीरो कुन ख्यालों में हो। हादी ने इसके आगे स्पून लहराया तो वो सर झटक कर मुस्कुराया, आज तेरी हंसी कुछ अलग है, बता कहीं मेरी सौतन तो नहीं मिली। वो मशकूक हुआ, बस तुम बकवास ही करना, अच्छा बता तेरी शादी का क्या हुआ। वो बात बदलते बोला, यार मम्मा रिश्ता देख कर आए हैं, अब देखते हैं किया होता है। वो कंधे उचकाए बोला, हादी ये तुम्हारी जिंदगी का मामला है, तुम इतने लापरवाही क्यों दिखा रहे हो। हाशिर संजीदा हुआ, देखो यार अगर मुझे कोई लड़की पसंद नहीं है तो मम्मा को करने दो, अच्छा है ना, वो इसके साथ सुकून से रहेंगी तो मेरा सुकून भी बरकरार रहेगा। हाशिर ने सर हिलाया, वैसे मैंने इस लड़की के बारे में सुना है, काफी खूबसूरत है। वो शरारत से बोला तो हाशिर ने इसे घूरा। वो होटल में ठहरा हुआ था। हादी ने घर रुकने को फोर्स नहीं किया क्योंकि वो एक दूसरे को जानते थे अच्छे से। दूसरे दिन वो मगरिब के बाद होटल में बैठा चाय पी रहा था कि इसे वो तीन और लड़कियों के साथ अंदर आती नजर आई। वो बेसाख्ता इसे देखे गया। हाशिर पागल हो गए हो, इसने नजरें झुकाए खुद को डांटा। वो वहीं बैठा रहा। इसे पत्ता चला इसका बर्थडे है और वो अपने पसंदीदा जगह ट्रीट देने आई थी अपनी दोस्तों को। हाशिर मुस्कुरा दिया, पत्ता नहीं क्यों इसका दिल अजीब अंदाज में धड़का था। वो कभी भी लड़कियों में दिलचस्पी नहीं रखता, मगर वो शायद इसके दिल पर कब्जा कर चुकी थी। इसके बाद हाशिर ने अमेरिका वापस आकर हादी से वो होटल खरीदने की ख्वाहिश की। तुम्हारा दिमाग खराब है हाशिर, तुम क्या करोगे इसका। हादी को इसकी बेवकूफ़ी पर हैरत, मुझे ये किसी को गिफ्ट देना है और यार कौन सा मैं लाश में जाऊंगा। वो मुस्कुराया, और उसको कौन देखेगा। हादी इसका जवाब जानता था, फिर भी दांत पीसता बोला, मेरा जिगर और कौन। वो सुकून से बोला, मैं तुम्हारा मुलाजिम नहीं हूं। वो चिढ़ते बोला, थैंक यू. हाशिर हंसते बोला, बाय दी वे किसको इतना बड़ा फाइव स्टार होटल गिफ्ट करना है। वो मशकूक हुआ, तेरी सौतन को। हाशिर ने कहते फोन बंद किया और हादी फोन को घूरता रहा। फिर हादी का रिश्ता तय हुआ और शादी की तारीख भी रख दी मम्मा ने। हादी ने फुफ्फो को बहुत फोर्स किया मगर वो नहीं मानी आने के लिए, मगर हाशिर ने आने का वादा किया था और वो इस लड़की की इंफॉर्मेशन भी चाहता था जिसने इसका चीन बर्बाद किया था। हादी में इंशाअल्लाह वलीमे पर तमेरी साथ हूं। हाशिर की फ्लाइट लेट की वजह से वो नहीं पहुंच सका शादी पर, जिसके लिए हादी इससे बहुत नाराज था। दूसरे दिन वो शाम में आया तो पत्ता चला मोहतरम ससुराल गए हैं। वो इसका इंतजार करने लगा। फिर हादी आते ही इसके पास आया, बहुत बुरे हो तुम हाशू, जानते हो ना तुम और आनी मेरे लिए की हो, फिर भी दोनों नहीं आए। हाशिर ने मुस्कुराते इसे गिले लगाया तो वो हमेशा की तरह सब कुछ भूल गया। खुश हो हाशिर के पूछने पर वो मुस्कुराया तो हाशिर को अतमनान हुआ। फिर थोड़ी देर बाद वो उठा तो हाशिर ने इसे घूरा, एक दिन में बदल गए तुम। हादी ने हंसते इसे गिले लगाया, अब तेरी सौतन को नाराज तो नहीं कर सकता ना।
इसके बाद दोनों हाथ पर हाथ मारे हंसे थे और इसे वहीं रुकने का कहकर चला गया और वो इस लड़की के बारे में सोचने लगा और इससे मिलने की दुआ करने लगा। सुबह हादी को इतना खुश देखकर वो बहुत खुश हुआ था। हादी के कमरे में जाने के बाद वो इसकी बातों पर मुस्कुराता रहा। वाकई अब वो भी शादी के बारे में सोचने लगा था। वो नाश्ते की टेबल पर आया तो अर्श को देखकर साकित हुआ। वो हादी के साथ बैठी मुस्कुराती इसे देख रही थी। हाशिर ने बहुत मुश्किल से खुद को संभाला और नाश्ता करके वहां से होटल चला आया जो अब इसकी मलकियत था। वो अपने रूम में आकर बैठ गया। इसे लगा किसी ने इसका दिल कुचल दिया है। इसके सामने बार बार उन दोनों के मुस्कुराते चेहरे आ रहे थे। इसने बमुश्किल खुद को संभाला और फिर हादी के कहने पर इसे पार्लर से भी पक किया। वो इसे एक नज़र देखता सर झुका गया। हादी को इसने होटल में सरप्राइज का पहले मैसेज कर दिया था और वो रात पूरी इसने सड़क पर गुजारी थी अपने आप से लड़ते एक पिल के लिए। इसका दिल किया वो इसे हादी से छीन कर कहीं बहुत दूर चला जाए, मगर फिर वो अपनी सोच पर शर्मिंदा हुआ और वापस अमेरिका जाने का फैसला किया क्योंकि इसी में इसकी भलाई थी। वो अमेरिका आकर बीमार हो गया तो फुफ्फो ने हादी को बता दिया। वो इससे मिलने आ गया। उन दिनों इसकी अर्श से सलाम दुआ हो जाती थी। जब अर्श ने इसे कॉल की तो वो बहुत परेशान हुआ। इसका दिल चाह वो हादी की मम्मा को जाकर खूब सुनाए, मगर वो खामोश रहा। हादी की मरने वाले दिन वो अर्श को खुद लेने नहीं गया था क्योंकि वो इसे इस हालत में नहीं देख सकता था। इसने हमेशा अर्श को खुश देखा था तो वो कैसे देख सकता था इसे इस हालत में। लेकिन जब वो घर पर आई तब वो इसे जिन सवालिया नजरों से देख रही थी वो नजरें चुरा गया था। अचानक अलार्म की आवाज पर वो चौंका। पूरी रात इसे सोचते गुजर गई तही इसने वो सब अर्श की तस्वीरें डायरी में रखें और इसे लाकर में रखे फ्रेश होने चला गया। इसके एक हफ्ते बाद वो ऑफिस में बैठा कि इसकी पीए ने इसे जिसकी आमद का बताया। वो हैरत से अपने केबन से रिसेप्शन तक आया। अस्सलाम अलैकुम। वो हल्का सा मुस्कुराई तो इसने एक नज़र इसको देखकर नजरें झुका लें। अब यहाँ एक मैन इस्लामाबाद में। वो संजीदगी से बोला, मैं अपनी खाला के घर आई थी तो आनी से मिलने का दिल कर रहा था। मुझे आपका घर तो नहीं पता था, मगर ऑफिस का हादी ने बताया था। वो इसकी बात समझते सर हिला गया। अब को मैं ले चलता हूँ, बस दो मिनट वेट करें। वो इसे वहीं छोड़कर अपने केबन में आकर अपना कोट और फोन उठाते एक पिल के लिए रुका। मैं इसके सामने आने पर क्यों अजीब फील करने लगता हूँ, वो खुद में बड़बड़ाया और फिर सर झटकता आगे बढ़ा। फुफ्फो कितनी देर इसे प्यार से लिपटाए रहें, वो भी उनके सीने से लगी रही। हाशू अच्छे से लंच का इंतजाम करवाओ, मेरी बेटी आई है। हाशिर ने एक नज़र उनके मुस्कुराते चेहरे को देखा और वहां से किचन में आकर कुक को हिदायत देकर अपने रूम में आ गया। वो लंच के बाद जाने को खड़ी आ। हाशिर ने उनके साथ लंच नहीं किया था, वो इसका सामना कम से कम करना चाहता था।
उड़े इतनी जल्दी क्यों जा रही हो? वो प्यार से बोले, मैं फिर आऊंगी, आनी पर अब भी आइएगा ना। वो उनके हाथ थामती बोली, ज़रूर आऊंगी, जब मेरा छोटा हादी आएगा। वो इसे प्यार करते नम आवाज़ में बोले तो इसने भी अपने इंसाहे साफ करते मुस्कुराते सर हिलाया। हाशिर इसे इसकी खाला के घर छोड़ आया था। वो अभी सोने वाला था कि फुफ्फो को अपने कमरे में देखकर हैरान हुआ। फुफ्फो मुझे बुला लिया होता। वो उनको बेड पर बिठाए बोला, तुम जानते हो अर्श हादी के बच्चे की मां बनने वाली है। वो गुम सिम सा उन्हें देखता रहा। वो मेरे हादी की आखिरी निशानी है। हाशिर वो रोने लगे, प्लीज फुफ्फो संभालें खुद को, आपकी तबीयत खराब हो जाएगी। वो उन्हें खत से लगाते बोला और उनको उनके कमरे में लेकर आया और मेडिसिन देकर आराम करने को कहा। वो हादी का बच्चा होगा हाशू, किया वो दुनिया में आते ही यतीम कहलाएगा। हाशू इसे इस महरूमी से तुम ही बचा सकते हो। वो बना कुछ कहे उनके कमरे से निकल आया और लान में आकर टहलने लगा। उसके कानों में वही बात गूंज रही थी कि वो हादी के बच्चे की मां बनने वाली है। चलते चलते इसके पांव दर्द करने लगे थे। इसने रुक कर दो तीन गहरे सांस लिए और एक फैसला करते अपने कमरे की तरफ बढ़ा। वो हैरत और सदमे से उम्मी को देख रही थी। उम्मी अब जानती हैं अब क्या कह रही हैं। वो गुस्से से बोली, तो क्या सारी जिंदगी ऐसे गुजारोगी? कल तुम्हारा बच्चा होगा, इसका मुस्तकबिल क्या होगा? कभी सोचा तुमने? उन्हों से इसे समझाते कहा, हाशिर की फुफ्फो ने खुद कहा है कि वो चाहती हैं तुम्हारी हाशिर से शादी हो। वो लब भयंचे खामोश रही। हादी की औलादा उनका अपना खून होगी, वो लोग इसके अपने होंगे बेटा, बाकी आगे तुम्हारी मर्जी, आखिरी फैसला तुम्हारा होगा। वो इसे कहते चली गईं। इसने रोते हुए चारा दोनों हाथों में छिपा लिया। हादी ये लोग मुझे अब से दूर कर रहे हैं, मैं क्या करूं? वो इसकी कब्र पर बैठी रो रही थी। प्लीज मुझे अपने पास बुला लें हादी, मैं आपके पास आना चाहती हूं। वो रोते हुए इससे कह रही थी, आपको हादी से कोई अलग नहीं कर सकता। इसने चौंक कर अपने पीछे देखा जहां हाशिर सर झुकाए खड़ा था। अर्श अपने आंसू साफ करती खड़ी आ। इसने ब्लैक चादर में अपना आप छुपाया हुआ था। हाशिर उसके पास से गुजर कर हादी की कब्र पर फातिहा पढ़ने लगा। वो वहीं खड़ी रही। मैं जानता हूं आप हादी से और हादी अब से बहुत मोहब्बत करते थे। वो दोनों बेंच के दोनों कोनों पर बैठे थे। हादी की आखिरी बात मुझसे आथी एक्सीडेंट से पहले हाशिर की बात पर उसने सर उठाकर इसे देखा। इसने आपका ही नाम लिया था, शायद वो आपके लिए बहुत परेशान था। वो इसकी बात पर रोने लगी। मैंने और हादी ने हमेशा एक दूसरे का साथ दिया, तो अब वो नहीं है तो ये मेरी जिम्मेदारी है कि मैं आपका और उसके आने वाले बेबी का ख्याल रखूं, और ये सब तभी मुमकिन है जब हम दोनों फुफ्फो की बात माने। वो लब भयंचे बैठी रही। मैं जानता हूं ये आपके लिए बहुत मुश्किल है और शायद मेरे लिए भी, मगर मैं आपको यकीन दिलाता हूं ये रिश्ता सिर्फ कागजी होगा। दुनिया के सामने आप मेरी वाइफ होंगी, मगर अकेले में ऐसा कुछ नहीं होगा। बिलियू मी हाशिर ने इसे देखा। इसी वक्त उसकी नजरें भी उठी थीं और फिर दोनों ने बैक वक्त नजरें चराई थीं।
आपको अगर इस निकाह से फिर भी एतराज़ है तो प्लीज टेल मी, मैं फुफ्फो को मना कर दूंगा। वो इसे एक नज़र देखती वहां से चली गई और वो गहरा सांस लेकर हादी की कब्र को देखने लगा। वो रात में खिड़की में खड़ी चांद को देख रही थी। आज इस घर में इसकी आखिरी रात थी, कल इसका हाशिर के साथ निकाह था और फिर इस ये शहर भी छोड़ना था क्योंकि हाशिर के ऑफिस का मैन सीट अप इस्लामाबाद में था। इसी वजह से इसे भी आनी और हाशिर के साथ जाना था। इसने गहरा सांस लिया और अपने बेड पर आकर लेट गई। इसने सिर्फ बाबा की वजह हाँ की थी क्योंकि वो इसके मुस्तकबिल के बारे में परेशानी से बीमार रहने लगे थे और वो इतनी बुरी बेटी नहीं थी कि अपनी वजह से माँ बाप को तकलीफ देती। हाशिर वाइट करती शलवार में इसके घर आया था। निकाह बहुत सादगी से किया गया था। आनी और हाशिर के अलावा हाशिर के दो दोस्त थे वहां पर और अर्श के घर वाले थे। निकाह के वक्त अर्श ने भी सफ़ेद कपड़े पहने थे। फुफ्फो ने इसे रीड दोपट्टा ओढ़ा जो इसने खामोशी से ओढ़ लिया था। निकाह के बाद वो लोग थोड़ी देर के बाद ही वहां से निकले थे। हाशिर ने फुफ्फो को अपने दोस्त के साथ घर भेजा। उसके और अर्श को अपनी गाड़ी में बिठाकर खुद ड्राइव करने लगा। दोनों में निकाह के बाद कोई बात नहीं आती। गाड़ी रुकने पर अर्श ने सर उठाया। वो कब्रिस्तान आए थे। हाशिर ने इसकी तरफ का दरवाज़ा आकर खोला तो वो खामोशी से गाड़ी से उतरी और उसके साथ हादी की कब्र पर आकर रुकी। हाशिर ने फातिहा पढ़नी शुरू की तो इसने भी दुआ के लिए हाथ उठाए। इसे बहुत रोना आ रहा था। वो बेआवाज रोती रही थी और हाशिर नम आंखों से इसे रोता देख रहा था। थोड़ी देर बाद वो खुद ही अपने इंसाहे साफ करते वहां से हटी तो वो भी एक उल्लुदाई नज़र इस कब्र पर डालता वापस मुड़ा। वो लोग थोड़ी देर पहले इस्लामाबाद पहुंचे थे। इसने खाना भी बेआई नाम ही खाया था और आनी ने इसे आराम करने हाशिर के कमरे में भेज दिया। वो सोफे पर पीर लटकाए खामोशी से बैठी थी। इसे समझ नहीं आ रहा था वो क्या करे। हाशिर जब कमरे में आया तो अर्श को यूं बैठे देखकर हैरान हुआ। आप ऐसे क्यों बैठी हैं, प्लीज आराम करें, थक गई होंगी। वो नरमी से बोला, आप रिलैक्स हो जाएं, ये अब आपका भी रूम है, मैं स्टडी में जा रहा हूँ, ऑफिस का कुछ काम है। वो अपना लैपटॉप लिए इसी कमरे के साथ बने स्टडी रूम में चला गया तो वो फ्रेश है कर बेड पर बर बैठ गई। पत्ता नहीं हादी में आपको याद करके सह कर रही हूँ या गलत। वो आंखें मूंदी इसके तसव्वुर से दिल ही दिल में मुखातिब हुई। सुबह नाश्ता करने के बाद हाशिर ऑफिस के लिए निकल गया और वो आनी के साथ बातें करने लगी। वो इसे हादी और हाशिर के बचपन की बातें बताने लगे तो वक्त का एहसास ही नहीं हुआ। फिर लंच के बाद आनी ने इसे कमरे में आराम करने को भेजा। वो कमरे में आकर लेट गई और हाशिर के बारे में सोचने लगी। रात को वो कहाँ सोया वो नहीं जानती थी। सुबह वो उठी तो वो ऑफिस के लिए तैयार खड़ा था। शाम को वो ऑफिस से वापस आया तो वो लाउंज में बैठी टीवी देख रही थी। वो सलाम करते सामने सोफे पर बैठा तो वो भी सीधी बैठ गई। मैंने कल की अपॉइंटमेंट ली है डॉक्टर सारा से, कल शाम में रेडी रहिएगा। वो अपना कोट सोफे से उठाकर खड़ा हुआ और मुलाजिम को आवाज लगाकर काफी कमरे में लाने को कहा। वो फ्रेश हैकर आया तो अर्श के हाथ में काफी का मग देखकर हैरान हुआ। वो बटर खाना बना रहे थे तो मैं ले आई। वो कप रखते बोली तो हाशिर ने थैंक्स कहते कप लबों से लगाया। काफी इतनी टेस्टी थी या इसे लग रही थी वो समझ नहीं पाया था, मगर उसके होंठों पर काफी अरसे बाद मुस्कुराहट आई थी। रात को वो फुफ्फो को उनके रूम में छोड़ने आया तो उन्होंने ने इसे अपने पास बैठने को कहा, मुझे इतने अरसे बाद तुम्हारी आंखों में सुकून दुखा है। वो इसका हाथ थामती मुस्कुराएं। वो एक नज़र उन्हें देखते सर झुका गया। फुफ्फो अब जानती हैं मैंने ये शादी सिर्फ हादी की वजह से की है। वो संजीदगी से बोला, मैं भी अपने अंदर एक सुकून महसूस कर रहा हूं क्योंकि हादी की बीवी और बच्चा सैफ हैं मेरे पास। फुफ्फो ने मुस्कुराते इसे देखा, ये कैसा सुकून है इसका जवाब तुम अकेले में खुद से लेना ज्यादा बेहतर जवाब मिलेगा। वो मुस्कुराता उन्हें देखता रहा। दूसरे दिन वो तैयार है कर हाशिर के इंतजार में बैठी थी कि फुफ्फो ने इसे अपने कमरे में बुलाया। तुम इस जमाने की लड़की लगती ही नहीं हो। उनकी बात पर वो हैरानी से इसे देखने लगी। उफ मेरी जान, मेरा मतलब है तुम्हें बनने संवरने का शौक नहीं है। उनकी बात पर वो खामोश रहा गई। अब उनके सामने वो ये नहीं कह सकती थी कि हादी अपने साथ उसके सब शौक भी ले गया था। उसके बहुत ना करने के बावजूद भी उन्होंने इसे डायमंड के छोटे से एयर रिंग पहनाए और लिप स्टिक और काजल भी लगवाया। नोज पिन भी निकाह के वक्त उन्होंने पहनाई थी। आज हाशू के भी कान खींचती हूं, तुम्हें कोई भी गिफ्ट नहीं दिया शादी पर। उनकी बात पर वो बस खामोश रही। हाशिर आया तो एक पिल के लिए इसे देखा, फिर अपनी नजरें फेरले में बस अभी पांच मिनट में आता हूं। वो सर हिलाती फुफ्फो के कहने पर उसके लिए पानी ले गई। अब के कपड़े मैंने वॉशरूम में रख दिए हैं। वो झिझकते बोली, थैंक यू, वैसे आपको ये सब करने की जरूरत नहीं है, इक्कीन मैनेज। वो इससे कहता वॉशरूम की तरफ बढ़ा तो उसकी आंखों में नमी आ गई। क्या सोचा था और क्या हो गया था। वो कमरे से बाहर आ गई। वो कपड़े बदल कर आया तो इसके होंठों पर बहुत दिलफरेब मुस्कुराहट थी। मिसेज हाशिर अब वीक बहुत हैं, अपना ख्याल रखिए, डॉक्टर सारा ने इसे कहा। मिस्टर हाशिर अब ये आपकी जिम्मेदारी है कि उनकी डाइट का ख्याल रखें। इस हालत में वाइफ को हस्बैंड की स्पेशल अटेंडेंस की जरूरत होती है। उनकी बापर दोनों की नजरें मिलें और फिर डॉक्टर की तरफ देखने लगे। वो इसे वहां से लेकर घर आया और फुफ्फो को डॉक्टर की हिदायत सुनाई। रात में वो अपनी वार्डरोब सीट करके अभी बैठी ही थी कि हाशिर आ गया। इसके हाथ में दूध का गिलास देखकर इसने मोहे बनाया, आपको मेडिसिन दूध के साथ लेनी है। वो इसकी मेडिसिन निकालते बोला, मुझे दूध अच्छा नहीं लगता। वो इसकी बात पर मुस्कुराता इससे जरा फासले पर बैठ गया। दवाई भी तो लेनी है ना, समझ ले दवाई है। वो नाक बंद करके पूरा गिलास खाली कर गई और गिलास इसे थमाकर वॉशरूम में घुस गई तो वो परेशान हुआ, मगर वो कुछ पिल बाद वापस आई कुल्ली करके तो वो मतमान हुआ। अब रेस्ट करे मैं आता हूँ। वो इसके जाने के बाद लेट गई, मगर नींद नहीं आ रही थी। वो हाशिर की वजह से परेशान थी। वो बहुत अच्छा था, इसका बहुत ख्याल भी रख रहा था, इसकी अपनी जिंदगी भी तो थी और वो हादी के जाने के बाद इसकी जिम्मेदारियां उठा रहा है। रात का ना जाने कौन सा पहर था। हाशिर की आंख खिली तो इसे बेड पर ना पाकर वो परेशान हुआ और वॉशरूम की लाइट भी बंद थी। वो रूम से निकल आया और देखा वो लाउनच के सोफे पर पांव ऊपर रखे रूढ़ी थी। हाशिर के दिल को कुछ हुआ, वो फौरन इसके पास आया। किसी की मौजूदगी के एहसास तहत अर्श ने सर उठाया तो हाशिर उसके बराबर सोफे पर बैठा था। हादी की याद आ रही है, वो नरमी से बोला तो वो सर झुकाए और रोने लगी। उठी यहां से। वो इसका हाथ थामे बेडरूम में ले आया, इसे बेड पर बिठाकर पानी ले आया जो इसने दो घूंट पीकर रख दिया। अब मुझसे बात कर सकती हैं। हादी के बारे में भी मैं जानता हूं आपके लिए वो किया था। वो इससे फासले पर बैठता बोला, मैं खुद को बहुत बेबस महसूस कर रही हूं, मेरी वजह से आपकी जिंदगी भी खराब हो रही है। वो इसकी बात पर हैरत से इसे देखने लगा। मुझे पता है, हादी ने बताया था आपकी किसी से कमिटमेंट थी। इसकी बात पर हाशिर ने गहरा सांस लिया। अब प्लीज इस लड़की से शादी कर ले, मुझे कोई एतराज़ नहीं है। वो अपने इंसाहे साफ करते बोली, अभी आपको आराम करने की ज़रूरत है। वो खड़ा होता हुआ बोला और इसे लेटने का इशारा किया तो वो इसे देखती अपने ऊपर कंबल डालते लेट गई। वो लाइट्स ऑफ करके टेरेस पर आ गया और अर्श के बारे में सोचने लगा। उसके दिल में ये बात है, इसी वजह से वो खामोश रहती थी, हाशिर से बात भी कम करती थी। तो बता दो इसे कितनी मोहब्बत करते हो, इससे इसके अंदर से आवाज आई जिसको इसने फौरन खामोश करवाया और वापस कमरे में आया तो वो सुकून से सो रही थी। वो भी आकर बेड के दूसरे कोने पर लेट गया और नाइट बल्ब की रोशनी में इसे देखने लगा। इसका दिल चाहा वो इसके चेहरे से इंसाहे के निशानात साफ करे, मगर वो अपनी ख्वाहिश को दबाता सोने की कोशिश करने लगा। फुफ्फो को हल्का मौसमी बुखार था तो वो उनके रूम में उनके साथ बैठी थी। हेलो लेडीज, मैं एक कम उन वो दस्तक देकर बोला, उड़े मेरा बेटा आ गया। फुफ्फो ने प्यार से कहा तो वो मुस्कुराता उनका सर चूमता बेड के दूसरी साइड पर आकर लेट गया। कोट सोफे पर रखा, एक तरफ फुफ्फो सरहाने बैठी थी और अर्श उनके पैरों के पास बैठी, दूसरी तरफ वो लेटा हुआ था। थक गया है मेरा बच्चा, वो इसके बालों को हाथ से संवारते बोले, हाँ फुफ्फो आज काफी मीटिंग्स थीं। अर्श वो उनसे कहकर अर्श को पुकार बैठा। वो सवालिया नजरों से इसे देखने लगी। एक कप काफी मिल जाएगी मगर आपके हाथ की। वो सर हिलाती उठ गई। क्या हुआ? फुफ्फो के देखने पर वो मासूमियत से बोला, काफी कब से पीने लगे। उनकी बात पर वो मुस्कुराया, बहुत अच्छी बनाती है तो आदत हो गई है। वो कंधे उचकाए बोला, मैं चाहती हूं तुम दोनों हमेशा खुश रहो। वो उनको देखकर मुस्कुराकर फोन की तरफ मुतवज्जे हुआ। वो अब अर्श से अपने छोटे छोटे काम करवाता और इससे बात भी करता, जिसका ये नतीजा निकला कि वो इसे खुद मुखातिब करने लगी थी, जो हाशिर के लिए बहुत खुश आइंदा था। वो ऑफिस के लिए रेडी हो रहा था। वो उसके लिए काफ़ी ले आए, मुझे कुछ ज़रूरी चीज़ें लेनी थी तो मैं आज मार्केट चली जाऊं। वो इसे देखता अपने वार्डरोब से कुछ निकालने लगा और फिर उसकी तरफ पलटा, ये रख लें काम आएंगे। अच्छी खासी रकम इसे थमाई जो इसने लेकर कुछ रकम लेकर बाकी इसे वापस करने लगी तो इसने कहते लेने से इनकार किया कि कुछ गैर ज़रूरी शॉपिंग भी कर ले। वो मुस्कुराती पलटी थी कि इसकी चीख पर वो इसकी तरफ आया। अब ठीक तो है? इसे कंधों से थामता बेड पर बिठाते बोला, हाँ मैं ठक हूं। वो इस के कंधों से हाथ हटाते इससे दूर हुआ और सॉरी कहता कमरे से चला गया। वो अपने बच्चे की मूवमेंट पर चीखी थी मगर वो हाशिर को बता नहीं पाई। वो मार्केट के लिए तैयार हो रही थी कि हाशिर ने इसे कॉल की कि वो ड्राइवर को भेज रहा है, वो इसके साथ चली जाए। वो इसके इतने केयरिंग अंदाज को सोचती तैयार होती रही। सुबह जिस अंदाज में इस की तकलीफ पर वो रिएक्ट कर गया था वो उलझ गई थी। हाशिर की आंखों में इसके लिए जो था वो हैरान थी, मगर फिर अपना वहम समझ कर खुद को डिपटा था। बड़ी चादर लेकर अपना पर्स उठाया और फुफ्फो को बताकर बाहर आई।
अर्श देखें कौन आया है, वो हैरान हुई थी। हाशिर इतनी तेज आवाज में इसे बुला रहा था और अपने सामने अजलान भाई को देखकर वो खुशी से इसके सीने से लग गई। कैसी हो? वो इसका सर चूमता बोला, मैं ठीक हूँ, अब कैसे हैं और उम्मी बाबा? वो सर उठाते बोली। हाशिर मुस्कुराता इसके खुशी से चमकते चेहरे को देखता रहा। अब बिठाएंगी अजलान को, आ ऐसे ही खड़ा करना है। इसके कहने पर अर्श ने मुस्कुराकर इसे बैठने को कहा और खुद भी इसके साथ बैठ गई। अब लोग बैठे, मैं चेंज करके आता हूँ, वो दोनों को कहता वहां से चला गया। खुश हो तुम हाशिर के साथ? इसने सरासबाब में हिलाया। उम्मी बाबा को तुम्हारी बहुत फिक्र रहती है, वो लोग आए गे तुमसे मिलने में ऑफिस के काम से आया था, सोचा तुम्हें देख कर जाऊं। वो इसकी बात पर मुस्कुराई। फिर फुफ्फो और हाशिर आए। अजलान चाय पीने के बाद जाने के लिए खड़ा हुआ तो हाशिर ने जबरदस्ती डिनर के लिए रोका तो वो डिनर करके गया। आज हाशिर बेडरूम में आया तो वो बहुत खुश थी। क्या बात है, लगता है कोई आज बहुत खुश है। वो इसे छेड़ते बोला तो वो मुस्कुराई। भाई बता रहे थे उम्मी बाबा मुझसे मिलने आएंगे। वो मुस्कुराती बोली, बहुत खुश नसीब हैं अपश, इतने लोग हैं प्यार करने के लिए। वो हसरत से कहता टेरिस में चला गया। वो हैरान सी हो गई। वो टेरिस पर खड़ा आसमान को देख रहा था कि वो दो कप काफी के लिए आई और दोनों इसे थमती वापस गई तो वो नासमझी में दो कप देखने लगा। कुछ पल बाद वो वापस आई, इसके हाथ में शाल थी। मौसम बदल रहा है, ये ओढ़ लें। इसने मुस्कुराकर शाल ओढ़ ली। एक बात पूछूं? वो वहां रखी चेयर पर बैठ गए। वो इसे सवालिया नजरों से देखने लगा। अपने अभी कहा कि मैं बहुत खुशनसीब हूं, आपको ऐसा क्यों लगता है? वो इसकी बात पर मुस्कुराया। आपके पास माशाल्लाह इतनी मोहब्बत करने वाले पेरेंट्स हैं, भाई बहन हैं, और जिसके पास इतने मोहब्बत करने वाले और फिक्र करने वाले लोग हों वो खुशनसीब नहीं है तो और क्या है? वो इसे हैरत से देखने लगी। वाकई वो हादी के जाने पर इतनी मायूस थी कि दूसरे मोहब्बत करने वाले लोगों को भूल गई थी। अब मुझे ही देख ले, वो खड़ा है कर बोला और रेलिंग से टेक लगाए इसे देखता बोला, भाई बहन कोई था नहीं, माम डैड भी चले गए, एक भाइयों जैसा दोस्त था वो भी चला गया, और जिससे मोहब्बत की वो अर्श ने इसे देखा तो वो इससे नजरें चुराता इसकी तरफ पीठ करके खड़ा हो गया। वो इसके साथ आकर खड़ी हो गई। हाशिर आप मुझे दोस्त समझकर बात कर सकते हैं। वो मुस्कुराते इसे देखते फिर हंसने लगा तो वो हैरान सी इसे हंसते देख रही थी। इसकी शादी हो गई और फिर जिससे मैं ने शादी की इसे मैं अच्छा ही नहीं लगता। वो हंसी रोके मासूमियत से बोला। साफ लग रहा था वो बात को मजाक में ली रहा है। वो इसे घूरती वहां से जाने लगी तो हाशिर ने इसका हाथ थाम कर रोका तो इसका दिल तेज अंस में धड़का। हाशिर ने सॉरी करते इसका हाथ छोड़ा और उससे नजरें चुराता अंदर चला गया। वो वहीं हैरत से खड़ी रही। इसे हाशिर का यूं हाथ पकड़ना बुरा नहीं लगा था, इसे बुरा इस तरह इसके जाने पर लगा था। रात का पत्ता नहीं कौन सा पहर था। अर्श की आंख खिली। नाइट बल्ब की रोशन में हाशिर को देखा जो इससे थोड़ा फासले पर औंधे मुँह सो रहा था, मगर उसका कंफर्ट बेड से नीचे गिरा हुआ था। इस।
ने उठकर कंफर्ट उठाया और इसे ओढ़ा कर अपने साइड पर आकर अपना कंफर्ट ठीक करते इसे देखा और उसकी रात वाली बातें सोचने लगी। वाकई वो इतनी खुशनसीब थी रिश्तों के बारे में और वो जिससे मैं ने शादी की इसे मैं अच्छा ही नहीं लगता। इसके कानों में हाशिर की आवाज गिवंची, किसको तुम अच्छे नहीं लगोगे हाशिर, तुम वो फरिश्ते हो जिसको अल्लाह ने इंसान के रूप में भेजा है। तमेरी मेरी जिंदगी में आना ऐसे ही लिखा था शायद। वो दिल ही दिल में इससे मुखातिब थी और बहुत नरमी से इसकी पेशानी पर आए बाल हटाए और करवट लिए सो गई और हाशिर ने मुस्कुराते अपने बाल बिगाड़े। ऐसा मुमकिन ही नहीं था कि वो बेड से उठे और हाशिर ना जागे। वो जान बोझ कर सोता बना रहा। सुबह को वो तैयार होते गुनगुना रहा था। वो इसका खुशगवार मौत देखकर पुरसुकून आ और इसे नाश्ता लगने की इत्तला दी तो कोट उठाता इसके पीछे आया। फुफ्फो से प्यार लेते चेयर पर बैठ गया। मैं आज अलीना से मिलने जाऊंगी, हाशिर हो सकता है वापसी ना हो आज तो घर जल्दी आ जाना, अर्श अकेली होगी। उनकी बात पर उसने मुस्कुराते सर इस बाब में हिलाया। अब रेडी हो जाए, मैं आपको ड्राप कर दूंगा। वो अर्श से काफी का मग लेकर बोला तो वो सर हिलाते टेबल से उठ गईं। अब नाश्ता ठीक से क्यों नहीं कर रही? वो इसकी तरफ मुतवज्जे हुआ और उसके आगे फ्रेश जूस रखा। वैसे मैंने रात को आपकी दोस्ती वाली ऑफर के बारे में सोचा था। वो सर उठाकर उसके मुस्कुराते चेहरे को देखने लगी। मुझे आपकी दोस्ती कबूल है। वो उठकर बोलता वहां से चला गया। वो खामोशी से जूस पीती रही और इस लड़की के बारे में सोचने लगी जिससे हाशिर मोहब्बत करता था। इसे इस लड़की को देखने का तजस्सुस हो रहा था। वो कुछ सोचती अपने और हाशिर के बेडरूम में आई और उसके लाकर को खिलने लगी, मगर फिर कुछ सोच कर रुक गई। वो हाशिर से खुद कहेगी इस लड़की की तस्वीर दिखाने के लिए। हाशिर लंच पर ही वापस आ गया था और बाकी ऑफिस का काम इसने घर बैठे किया और वो बूढ़ हैकर सो गई। इसकी आंख खिली तो तो काफी लेट हो गया था। इसने जल्दी से उठकर असर पड़ी और शाल ओढ़ती बाहर आई। हाशिर पौधों को पानी दी रहा था। तबत ठीक है, काफी सोई। वो हाथ धोकर उसके सामने लान में रखी चरस पर बैठा बोर हो रही थी तो नींद आ गई। वो इसे कुछ जिताते अंदाज में बोली तो वो सर झुकाए मुस्कुराया और उसके लिए जूस मंगवाया। अब से एक बात पूछूं, अब बना जेजे का जवाब दीजिएगा, मुझे बुरा नहीं लगेगा। वो जूस का सप लेते बोली तो उसने काफी पीते सर इसबाब में हिलाया। अब जिस लड़की से मोहब्बत करते थे वो कैसी थी दुखने में और नाम किया था इसका? वो झिझकते बोली अर्श। वो नासमझी में इसे देखने लगी। वो बहुत खूबसूरत है या शायद मुझे लगती है। वो इसके साफ शफाफ चेहरे पर नजरें जमाए बोला, मैंने जब पहली बार इस की आवाज सुनी थी मेरे लिए दुनिया की हर चीज साकित हो गई थी। वो हंसती है तो इसके साथ मुझे दुनिया की हर चीज मुस्कुराती महसूस होती है। वो खामोशी से इसके चेहरे की चमक को देख रही थी। आपका जूस? वो जूस की तरफ इशारा करता बोला तो वो चौंक गई और बेदिली से जूस पीती रही। पत्ता नहीं क्यों इसका दिल उचाट हो गया था। वो वहां से अंदर चली गई और पीछे वो गहरा सांस लिए मुस्कुराया। अर्श, अगर मुझे जो महसूस हो रहा है वो सही है तो मेरी जिंदगी की हर महरूमी खत्म हो जाएगी। वो खत से बोल रहा था। डिनर के बाद वो लोग रूम में आए तो वो खामोशी से सो गई। वो लाइट्स बंद करके स्टडी में आकर काम करने लगा। वो इसके जाने के।
बाद उठकर बैठ गई। इसे खुद नहीं पता था इसे क्या चीज बेकरार कर रही है। वो कुछ सोच कर हाशिर का लाकर खोलने लगी। हाशिर लाकर की कीज वहीं रखता था। लाकर को चेक करते हुए इसके पैरों में डायरी गिरी थी। इसी पिल बाहर कदमों की आवाज आई तो इसने फौरन लाकर बंद किया और डायरी अपने तकिए के नीचे रखी। अब तो सो रही थी। वो हैरान हुआ, हाँ बस फिर नींद नहीं आई तो वो इसे गौर से देखता बेड पर अपनी साइड पर आ गया तो वो भी लाइट्स ऑफ करके अपनी साइड पर आकर लेट गई। रात में इसकी आंख लग गई थी और सुबह को उठी तो हाशिर की जगह खाली थी, मगर वॉशरूम से पानी गिरने की आवाज आ रही थी। वो जल्दी उठी और डायरी उठाकर अपने वार्डरोब में रख दी और दरवाजा बंद करके बेड पर बैठ गई। इसे हल्का हल्का पेन फेल हो रहा था। हाशिर बाहर आया तो इसे देखा, अब ठीक है। अर्श वो टावल सोफे पर फेंकता इसकी तरफ आया, मुझे बहुत पेन हो रहा है हाशिर। वो इसका हाथ मजबूती से थामती बोली। हाशिर ने देखा इसकी पेशानी पर पसीने की बूंदें थीं। अब रिलैक्स हो जाएं, हम अभी चलते हैं हॉस्पिटल। वो इसके दोनों हाथ थामता बोला और इसे चादर उड़ाकर अपनी बाहों में उठाकर गाड़ी तक लाया और ड्राइवर को गाड़ी चलाने को कहा। खुद अर्श के साथ पीछे बैठ गया। अर्श इसके हाथ थामे हुए दर्द को बर्दाश्त करती रही। वो लोग हॉस्पिटल पहुंचे तो इसे फौरन ले जाया गया। इसने फुफ्फो को कॉल की, फिर वहीं पर टहलने लगा। थोड़ी देर बाद फुफ्फो भी आ गईं तो वो कुछ रिलैक्स हुआ और दो घंटों के बाद अर्श ने एक खूबसूरत से बेटे को जन्म दिया। नर्स ने बच्चा आकर हाशिर को पकड़ाया तो वो गुमसिम सा इसे देखे गया। वो बिल्कुल हादी की कापी था। इसने नम आंखों से इसकी पेशानी चूमी। सर आपकी वाइफ को रूम में शिफ्ट कर दिया गया है, आप उनसे मिल सकते हैं। नर्स के कहने पर वो जब कमरे में आया तो वो आंखें बंद किए लेटी हुई थी। वो इसके पास आया, इसके चेहरे पर जर्दी थी। हाशिर ने झुक कर इसकी पेशानी पर लब रखे तो अर्श ने आंखें खोली। कैसी तबीयत है? वो मुस्कुराता बोला, मेरा बच्चा कहाँ है? कमजोर सी आवाज में बोली, हमारा बेटा बिल्कुल ठीक है, अब परेशान ना हो, मैं अभी लेकर आता हूँ इसे। वो इसका हाथ तेपत्ती बोला और बेबी को लेने चला गया। फिर शाम को अर्श के पेरेंट्स भी आ गए। डॉक्टर ने इसे दूसरे दिन घर जाने की इजाजत दी तो वो लोग घर आ गए। फुफ्फो ने इसका और छोटे का सदका दिया। वो बेडरूम में आई तो वहां वाइट और ब्लू गुब्बारों के साथ बहुत अच्छी सजावट की गई थी। उमी ने बेबी को काट में लुटाया और कमरे से चली गई। बेटा हम अभी एक दो दिन में चले जाएंगे तो मैं सोच रहा हूं वो काम पूरा हो जाए जो अधूरा था। बाबा ने हाशिर को नमाज से लौटते वक्त कहा, अंकल क्या उन सब से ये बात छिपाकर हमने सही किया है? वो उन्हें देखता बोला, अगर हम ऐसा नहीं करते तो हाशिर वो औरत मेरी बेटी को जीने नहीं देती। देखा था ना तुमने क्या हुआ था इस दिन। वो सर हिलाता इस दिन के बारे में सोचने लगा। फुफ्फो ने अर्श के पेरेंट्स से हाशिर और अर्श के लिए बात की जिस पर उन्होंने अभी कोई जवाब नहीं दिया था। वो एक दिन ऑफिस में बैठा था कि इसे अर्श के फादर की कॉल आई। वो इसे कराची बुला रहे थे। वो बहुत परेशानी माइसी दिन कराची के लिए निकला था। उन्होंने इसे घर से बाहर मिलने को कहा तो हाशिर ने उन्हें अपने होटल बुला लिया। वो उनके सामने बैठा उन्हें देख रहा था। हादी की मां का फोन आया था। उनका कहना है अर्श के होने वाले बच्चे पर उनका हक है, इसलिए अर्श उनके पास जाए। जीम।
जब तक इसका बच्चा इस दुनिया में नहीं आ जाता। उनकी बात पर इसे बहुत गुस्सा आया था, मतलब किया है उनकी इस बात का अंकल अब मना कर देते। उन्होंने सर उठाकर इसे देखा, किया है एक बार नहीं कई बार, मगर वो कुछ भी सुनने को तैयार नहीं है। अगर उन्होंने अर्श से कुछ कहा तो वो फौरन उनके पास चली जाएगी। वो परेशानी से बोले, हाँ फिर इसे वही तकलीफ देना चाहती है जैसे पहले दी है। वो दुख से बोला, मैं उनसे बात करता हूँ, अब परेशान मत हूँ। वो उन्हें तसल्ली देता बोला, मैं चाहता हूँ तुम्हारा और अर्श का निकाह जल्द हो। तुम्हारी फुफ्फो ने बात की थी मगर हम उसके बच्चे के बाद का सोच रहे थे, मगर अब मैं चाहता हूँ तुम उसके मुहाफिज बनो ताकि ये दुनिया मेरी बेटी को सुकून से जीने दे। हाशिर वो शादी नहीं करना चाहती थी, हमने जबरदस्ती इसकी हादी से शादी करवाई, मगर देखो मेरी बेटी की किस्मत। उनकी बात पर उसका दिल बहुत दुखा था। अंकल अब जैसा कहेंगे वैसा होगा, मगर अभी निकाह मुमकिन नहीं, अब समझ रहे हैं ना, जब तक इसका बेबी इस दुनिया में नहीं आ जाता ये नामुमकिन है। वो कुछ झिझकती बोला, जानता हूँ, इसीलिए फी अलहाल सिर्फ तुम कानूनी कार्रवाई के एक निकाहनामा बनवाओ, बाकी कार्रवाई हम इसकी डिलीवरी के बाद शरी निकाह करेंगे, मगर ये बात अर्श को कभी पत्ता ना चले, वो कभी भी राजी नहीं होगी। मैंने पहले ही इसकी इद्दत खत्म करने के लिए फतू लिया है। मेरी बेटी पागल हो रही थी घर बैठे, अब भी वो सिर्फ हादी की कब्र पर जाती है। उनकी बात पर उसने सर हिलाया। वो जब अर्श को इस्लामाबाद लेकर आ रहा था तो अंकल ने इसे कहा था, मैं तुम पर एतबार करके अपनी बेटी दी रहा हूँ, ये बात याद रखना, ये अभी भी हादी की बीवा है। उनकी बात पर उसने सर हिलाया और हमेशा अर्श से फासला रखा था। लेकिन क्यों बाबा, फिर निकाह किस लिए? वो हाशिर को देखते बाबा से बोली, बेटा बस जब तुम दोनों का निकाह हुआ था, तुम माँ बनने वाली थी तो तुम्हारी फीलिंग्स कुछ और होंगी। अब मैं चाहता हूँ तुम दोनों का निकाह दोबारा हो, समझ लो मेरी सिचफिक्शन के लिए है ये। वो बस हाशिर को एक नजर देखती खामोश आजो बाबा को ही देख रहा था। वो बाबा और उम्मी के साथ कराची आ गई थी। उनका निकाह दो हफ्तों बाद था। वो सारा दिन अपने बेटे के साथ बिजी रहती जिसका नाम हाशिर ने इमाद रखा था और इसे फिर आदि कहता था। वो हाशिर के बारे में सोचने से खुद को रोक नहीं पाती थी। वो दिन में इसे दो बार जरूर कॉल करता और उनके पीछे सिर्फ आदि की बातें होती थीं। थोड़ी देर पहले ही इन दोनों का निकाह हुआ। निकाह के बाद खाना खाकर हाशिर किसी काम से चला गया। रात दस बजे उनकी इस्लामाबाद की फ्लाइट थी और अभी आठ बजे थे। वो आदि को सुलाकर एक नजर पैकिंग पर डालती फ्रेश होने चली गई। वापसी पर उसके कदम वहीं रुक गए। आदि को किसी की गोद में देखकर मम्मा उसके हैरत से पुकारने पर वो मुड़े, प्लीज मम्मा इसे मुझे दे दी। वो उनकी तरफ आते बोली, ये मेरा पोता है और मेरे साथ ही रहेगा, तुम्हें अगर आना है तो आ सकती हो। वो कहते पलटी तो सामने हाशिर को खड़े देखकर वहीं रुक गई। हाशिर मेरा बच्चा, प्लीज मुझे मेरा आदि वापस दिला दें। अर्श उसके पास आकर उसका बाजू झंझोड़ा और रोने लगी। आदि को अर्श को दे दी आंटी। वो बहुत ज़ब्त से बोला, ये मेरे हादी का बेटा है, कैसे किसी और को दी दो। उनके झूठे आंसू देखकर हाशिर ने अफसोस से सर नफी में हिलाया। मैं अभी भी आपका लिहाज कर रहा हूं सिर्फ हादी की वजह से, लेकिन ज्यादा देर नहीं कर पाऊंगा। वो उनसे आदि को लेकर उन्हें घूरते।
बोला, ये हमारा बेटा है मेरा और अर्श का, इसलिए खबरदार जो आइंदा इसकी तरफ आंख उठाकर भी देखा। वो एक हाथ से इबाद को थामे, दूसरा हाथ अर्श के गिर्द रखता इसे करीब करता बोला, जानता हूं आपको अचानक हादी की औलाद से इतनी मोहब्बत क्यों आ है, अभी हादी के वकील से मिलकर आया हूं मैं। वो इन दोनों को देखती वहां से चली गईं तो हाशिर ने अर्श को देखा जो सहमी नजरों से आदि को देख रही थी। प्लीज अर्श रुलिकिस, वो जा चुकी हैं। वो इसे नरमी से बोला, हाशिर अगर वो हमारे आदि को लेकर चली जाती तो वो खौफजदा नजरों से आदि को देखते बोली तो हाशिर ने इसे अपने साथ लगाया, मेरे होते हुए कोई आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, ये बात हमेशा याद रखिएगा। वो इससे अलग होती आदि को लेकर बेड पर आ गई। थोड़ी देर में हम निकले गे, आप रेडी हैं ना? वो आदि को प्यार करते बोला तो अर्श ने सर इस बाब में हिलाया। वो लोग एक घंटा पहले इस्लामाबाद पहुंचे थे। वो रूम में आया तो अर्श को देखा जो बेड पर आदि को गोद में लिए बैठी थी। इसने एक नज़र सोए हुए आदि को देखा और इससे लेकर काट में लुटाया। हाशिर, मम्मा क्यों मेरा बच्चा छीनना चाहती है? वो बेड पर बैठा तो वो बोली, अब परेशान मत हो, अब वो कुछ नहीं कर पाएंगी, don't worry. नरमी से कहता लाइट्स ऑफ करके नाइट बल्ब जलाकर दूसरी तरफ करवट लिए लेट गया। वो भी अपनी साइड पर लेटी आदि को देखने लगी। हाशिर ने सोती हुई अर्श को देखा और गहरा सांस लिए सीधा लेट गया। वो हादी के वकील से मिला तो इस पर हादी की वसीयत का पत्ता चला जिसमें इसने लिखा था कि इसका सब कुछ इसकी मम्मा का है, मगर इस सूरत में जब इसकी कोई औलाद ना हो, अगर उसकी कोई औलाद होगी तो इसी परसेंट इसका और बीस परसेंट मम्मा का था और इसी लालच में वो आदि को लेकर जा रही थी। अचानक आदि के रोने की आवाज पर वो चौंका और एक नजर सुई अर्श पर डालता इसके पास आया और उसका फीडर बनाकर इसे बेड पर लुटाया और इसे दूध पिलाने लगा। थोड़ी देर बाद ही वो सो गया तो वो भी इसके बराबर सो गया। अर्श की सुबह आंख खिली तो काट खाली देखकर हाशिर की तरफ करवट ली तो इसके चेहरे पर मुस्कुराहट आई। हाशिर का एक हाथ आदि पर और दूसरे में फीडर पकड़ा हुआ था। वो दोनों सोते हुए बहुत अच्छे लग रहे थे। इसने अपना फोन उठाकर दोनों की तस्वीर ली और फ्रेश होने के लिए उठी। दो तीन दिन बाद इसे अपनी वार्डरोब सीट करने का ख्याल आया तो वो आदि को सुलाकर वार्डरोब सीट करने लगी। हाशिर दो दिनों के लिए दुबई गया हुआ था। इसने कपड़े निकाले तो अचानक एक डायरी इसके पैरों में आकर गिरी और जैसे ही वो उठाने के लिए झुकी तो इसके अंदर से गिरी तस्वीर पर नजर पड़ी तो वो शाकिद सी वहीं जमीन पर बैठ गई और कांपते हाथों से डायरी खोली। जैसे जैसे वो पढ़ती गई इसकी आंखों में हैरत और बेयकीनी थी। इसने वो तस्वीरें देखी, इसकी यूनिवर्सिटी के इवेंट्स की तस्वीरें थीं जो सोशल मीडिया पर थीं, फिर इसकी बर्थडे की भी एक दो तस्वीरें थीं। तो किया हाशिर मुझसे, वो हैरत से बड़बड़ाई। इसने डायरी को उठाकर उन तस्वीरों को समेटा और खामोशी से हाशिर के लाकर में रख दी। हाँ अर्श, तुम ही वो लड़की हो जिसे मेरे हाशिर ने बहुत मोहब्बत की। वो सर झुकाए उनके सामने बैठी थी, मगर जब तुम हादी की बीवी के रूप में इसके सामने आई तो वो पीछे हट गया, क्योंकि वो हादी को भाइयों से।
ज्यादा चाहता था और किस्मत देखो वो भी इसे छोड़कर चला गया। फुफ्फो रोने लगे, वो भी रूढ़ी थी, वो बहुत छोटा था जब भाई भाभी का प्लान क्रैश में इसे छोड़कर चले गए। इसे मैंने और हादी ने संभाला था। वो बहुत हंसने वाला खुश मिजाज लड़का था, मगर पहले माँ बाप, फिर उसकी मोहब्बत इसके सामने किसी और की हो गई, फिर भाई जैसा दोस्त इसे छोड़ गया। वो बिल्कुल खामोश हो गया है। अर्श बाकी सब तो इसे छोड़कर चले गए, मगर तुम उसके साथ रहना हमेशा, इसे कभी मत छोड़ना, तुम ही इसकी जिंदगी की हर महरूमी पूरी कर सकती हो। वो इनके गिले लगी रोने लगी। सब खैरियत है ना फुफ्फो? हाशिर शाम में ही वापस आया था और इसे अर्श कजे परेशान सी लगी थी, तो इसके जाने के बाद वो फुफ्फो से पूछने लगा। उन्होंने इसका वहम कहकर टाला था क्योंकि अर्श ने उनसे वादी लिया था कि वो हाशिर को कुछ नहीं बताएंगी। अब तुम आराम करो, काफी थक गए होगे। वो मुस्कुराते इनसे प्यार लेता अपने कमरे की तरफ बढ़ा। वो रूम में आकर इसे आदि की शॉपिंग दिखाने लगा जो वो इसके लिए दुबई से करके आया था। वो इसके चेहरे को देखती रही। वो सोए हुए हाशिर को देख रही थी। उसके सामने हाशिर के डायरी में लिखे लफ्ज आ रहे थे। मुझे हैरत है मैं कैसे इस लड़की से मोहब्बत करने लगा हूँ जिसका नाम तक नहीं जानता। मुझे लगता है वो दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की है, या मुझे लगती है इसे वो होटल पसंद था, मैंने इसे गिफ्ट करने के लिए वो खरीद लिया। हादी मुझ पर गुस्सा हुआ है, मैं जानता हूँ मैं इस पर बोझ डाल रहा हूँ, मगर क्या किया जा सकता है, दोस्त के लिए इतना तो करना पड़ता है। आज मैंने इसे हादी की बीवी के रूप में देखा और मुझे लगा मैं अंदर से मर गया हूं, इसीलिए मैंने वापस जाने का फैसला किया। हाँ मैं मानता हूं मैं उन दोनों को एक साथ नहीं देख सकता, तो यही बेहतर था मैं इन लोगों से बहुत दूर चला जाऊं और मैं हादी को मायूस करके आ गया। हाशिर ने सीधा होते हुए इसे देखा, आप अभी तक जाग रही हैं? वो टेबल लैंप ऑन करते बोला, नहीं बस अभी आँख खिली थी, अब सो जाए। वो लहजा नॉर्मल करते बोली और करवट दूसरी तरफ लिए सुनने की कोशिश करने लगी। हाँ मैं आप ही से मोहब्बत करता था और करता हूं अर्श, मगर मैं चाहता हूं आप खुद इस बात को महसूस करें और ये फासले मिटाएं। वो इसकी पुश्त को देखता दिल ही दिल में इससे मुखातिब था, अगर हाशिर मुझे इतना चाहते हैं तो कहते क्यों नहीं हैं, क्यों मुझसे छिपा रहे हैं। वो दिल ही दिल में इससे शको कर रही थी। वो रोज की तरह ऑफिस के लिए तैयार हो रहा था। अर्श इसके लिए काफी लेकर आई और इसे थमाकर आदि को उठाया जो उठ चुका था। वो बहुत प्यारा बच्चा था, बिल्कुल तंग नहीं करता था। आज हादी की वैक्सीन होगी ना, मैं इजा आएगा, अब तैयार रहिएगा। वो काफी पीते बोला, मैं ड्राइवर के साथ चली जाऊंगी, अब परेशान ना हूं। वो नरमी से बोली, पांच बजे तैयार रहिएगा, मैं अपने बेटे को खुद ले जा आऊंगा। वो बेड पर लेटे आदि को प्यार करने को झुका तो आदि इसे देखते मुस्कुराया, पापा के साथ जाना है ना मेरे प्रिंस को। वो मुस्कुराते इसे प्यार करते बाहर चला गया। वो इस पर दुआ पढ़कर दम करने लगी।
दूसरे दिन वो हॉस्पिटल से वापस आए तो आदि को फुफ्फो को पकड़ाकर वो इसे बाहर चलने का इशारा करके बाहर आया। कहाँ चलना है? वो हैरान आ चली बताता हूँ। वो गाड़ी में बैठता बोला। वो गाड़ी को एक बड़ी बिल्डिंग के पास रुका देखकर इसे सवालिया नजरों से देखने लगी। ये ब्यूटी सलोन है, आपका अपॉइंटमेंट है, अच्छे से जाएं और काम हो जाए तो मुझे मैसेज कर दीजिएगा, मैं लेने जाएगा। वो सर हिलाती गाड़ी से उतरकर बिल्डिंग की तरफ बढ़ी तो हाशिर ने भी गाड़ी आगे बढ़ा दी। उड़े अर्श कहाँ गई? फुफ्फो ने इसे अकेले देखकर कहा, मैं इसे इस पर छोड़कर आया हूँ, सोचा कुछ वक्त वो खुद को भी दे। वो आदि को गोद में लिए बोला और इसे प्यार करने लगा। क्या हुआ, इस तरह क्यों मुस्करा रही है? वो उन्हें मुस्कुराते देखता बोला, अच्छे लग रहे हो एक बाप के रूप में। वो सर झटकता मुस्कुराया, मैं इसे कम्प्लीमेंट समझूं। वो इसकी बात पर हंसी थी। वो हैरत से अपने अक्स को आईने में देख रही थी। वो आखिरी बार शायद शादी पर ही पार्लर आई थी और अब उन लोगों की मेहनत ने इसके चेहरे को और पुरकशिश बना दिया था। उसके कमर तक आए सिल्की बाल कटिंग से और भी अच्छे लग रहे थे। जब वो गाड़ी में आकर बैठी तो हाशिर ने बना कुछ कहे गाड़ी स्टार्ट कर दी। वो इसके बोलने की मुंतजिर ही रही। घर पर फुफ्फो ने इसकी बहुत तारीफ की। वो बस मुस्कुरा दी, मगर पत्ता नहीं क्यों इसे गुस्सा आ रहा था। आदि प्लीज सो जाओ वरना अब मारूंगी। वो कमरे में आया तो उसकी बात सुनकर हैरानी से आदि को उठाया। आप इतने छोटे बच्चे पर कैसे गुस्सा कर सकती हैं? अर्श नरमी से बोला, प्लीज हाशिर मुझे इसे सुलाने दें, मेरे सर में दर्द हो रहा है, मैं भी सोना चाहती हूँ। चिढ़ते बोली, अब सो जाए, मैं देख लूंगा। आदि को जूनट वरी। वो नरमी से बोलता हादी को दूसरे कमरे में ली गया। वो लब भयंचे खामोशी से आकर बेड पर लेट गई। इसे पत्ता नहीं क्यों रोना आ गया था और रोते रोते कब उसकी आंख लगी इसे पत्ता ही नहीं चला। सुबह इसकी आंख खिली तो हाशिर ऑफिस के लिए तैयार हो रहा था। वो इससे शर्मिंदगी महसूस कर रही थी। उठ गई, अब कैसी तबीयत है अब? वो घड़ी पहनते इसकी तरफ पलटा। इमसारी कल पत्ता नहीं मुझे क्या हो गया था। वो नजरें झुकाए बोली, कुछ नहीं हुआ था, कभी कभी इंसान ऐसे इरिटेट हो जाता है। वो नरमी से कहता इसके पास आया। वो बेड से उतर कर खड़ी हो गई। वैसे ये हेयर किट बहुत सूट कर रहा है अब पर। वो इसके चेहरे की लट को कान के पीछे करके मुस्कुराया और अपना सेल फोन लेकर बाहर चला गया। पत्ता नहीं क्यों अर्श के चेहरे पर मुस्कुराहट क्यों आई थी, वो खुद भी इस बात पर हैरान थी। कराची मगर क्यों रात को हाशिर ने इसे अपने साथ कराची चलने को कहा तो वो हैरान आ कुछ डॉक्यूमेंट्स पर आपके साइन चाहिए और अपने घर वालों से भी मिल लीजिएगा, कल सुबह की फ्लाइट है, रात तक वापसी हो जाएगी इंशाअल्लाह। वो इसे अपना प्रोग्राम बताने लगा। इसने सर इस बाब में हिलाया। इसे इबाद की टेंशन थी। वैसे तो वो फुफ्फो के पास सीट रहता था, मगर वो माँ की हसरत से परेशान थी। वो लोग सुबह दस बजे कराची पहुंचे थे। हाशिर एयरपोर्ट से सीधा होटल आया। वकील को भी बिल था। अर्श उन डॉक्यूमेंट्स पर साइन करें। वो इसके।
सामने फाइल रखते बोला तो इसने खामोशी से इसकी बताई गई जगह पर साइन किए। वकील के जाने के बाद वो लोग इसके घर की तरफ रवाना हुए। ये साइन क्यों लिए थे अपने मुझसे? वो इसकी तरफ देखकर मुस्कुराया और फाइल इसकी तरफ बढ़ाई। इसने फाइल खोल कर देखी तो इसके चेहरे का रंग बदला। अपने अपना इतना बड़ा होटल मेरे नाम कर दिया क्यों हाशिर? वो इसकी तरफ देखती बोली, अब जो कुछ मेरा है वो आपका ही तो है अर्श। मैंने आपको हमारी शादी पर कोई गिफ्ट नहीं दिया था, इसे आप गिफ्ट समझ कर रख लें। वो इसकी बात पर खामोश हो गई। वो लोग वहां पहुंचे तो बाबा ने लंच किए बना हाशिर को उठने नहीं दिया। वो लंच करके फौरन जाने को उठा। आप रेडी रहिएगा, होटल में एक पार्टी है तो इसमें शरीक होना है। इसके बाद हम ग्यारह बजे तक निकल जाएंगे इंशाअल्लाह। मेरी अभी फुफ्फो से बात हुई थी, हमारा शहजादा काफी खुश है, अम्मा अब्बा की गैर मौजूदगी में खूब मजे कर रहा है। वो इसकी बात पर मुस्कुराई थी। हाशिर वो इसके बुलाने पर जाते जाते मुड़ा और सवालिया नजरों से इसे देखा। अपना ख्याल रखिएगा। वो मुस्कुराते सर इस बाब में हिलाता पलटा। इसकी गाड़ी जैसे ही नजरों से ओझल आ वो अंदर आ गई। उम्मी और बाबा बहुत खुश थे इसके लिए और उनके इस सवाल पर कि वो हाशिर के साथ खुश है, इसने अपने अंदर झांका जहां सिर्फ खामोशी थी। शाम को पार्टी के लिए इसने रेड कलर की साड़ी पहनी थी जो हाशिर ही इसके लिए लाया था। पार्टी के हिसाब से मेकअप किया और बालों को रोल करके खुला छोड़ा। वो इसका वेट कर रही थी। मौसम बहुत खुशगवार था। इसने गाड़ी की आवाज पर देखा तो ड्राइवर इसे लेने आया था। वो सबसे मिलकर गाड़ी में बैठी तो ड्राइवर ने गाड़ी की बढ़ा दी। हाशिर क्यों नहीं आए? इसने पूछा। मैम उनको थोड़ा जरूरी काम था तो उन्होंने कहा मैं आपको होटल ड्राप को। वो सर हिलाती शीशे के पार बरसती बारिश को देखने लगी जिसकी रफ्तार में मुसलसल इजाफा हो रहा था। वो होटल पहुंचकर हाशिर के रूम में आई। हाशिर कराची आता तो इसी रूम में रहता था। अच्छा खासा लग्जर रूम था। इसने खिड़की खोलकर बाहर देखा और मुस्कुरा दी। ये होटल कभी इसका फेवरेट होता था और आज वो इसकी ओनर थी। वो बेख्याली में हाशिर के बारे में सोचने लगी। वो बहुत हैंडसम था, उसकी पर्सनालिटी में बहुत चार्म था, लेकिन वो उन बातों से शायद अनजान था आ बनता था। वो परेशानी से घड़ी को देखती इसका नंबर मिला रही थी जो कॉल तो जा रही थी मगर वो रिसीव नहीं कर रहा था। खिड़की खुली होने की वजह से बाहर से बादल गरजने की आवाज पर उसने कानों पर हाथ रख लिए और बेड के टेक लगाए वहीं जमीन पर बैठ गई। इसकी निक्केओहे के सामने बार बार हादी का कफन में लिपटा चारा आ रहा था। अचानक वो चारा हाशिर के चेहरे में तब्दील हुआ। इसने रोना शुरू कर दिया। हाशिर को पुकारने लगी, हाशिर प्लीज मुझे छोड़कर मत जाना, मैं तुम्हारी बगैर मर जाऊंगी। हाशिर वापस आ जाओ। वो घुटनों में सर दिए रोए जा रही थी। दरवाजा खुलने की आवाज पर भी इसने सर नहीं उठाया। अर्श वो इसे पुकार रहा था। इसने सर उठाकर हैरत से इसे देखा। अब रो रही है। वो इसके सामने घुटने के बल बैठा। अब क्यों आए हैं, अब भी मत आते। वो इसके सीने पर मुक्के बरसाते रोते हुए बोली थी। अर्श में यही था। वो इसकी हालत पर हैरान था। इसने अर्श को कंधों से थाम कर अपने सामने खड़ा किया तो वो रोते हुए इसके सीने से लग गई। अब कहाँ गए थे? जानते हैं मैं कितना डर गई थी। वो इसकी कुर्बत पर साकित सा खड़ा रहा गया। मुझे लगा अब भी मुझे छोड़कर चले जाएंगे, प्लीज मुझे छोड़कर मत।
जाइएगा। वो इसका चेहरा दोनों हाथों से थामे रूढ़ी थी। वो हैरत से बना कुछ कहे इसे देख रहा था। मैं नहीं रहा सकती अब के बना। वो फिर इससे सीने से लगी तो हाशिर को जैसे होश आया तो इससे बेड पर बिठाते पानी पिलाया। अब आराम करें, मैं यही हूं आपके पास। वो इसे लुटाते बोला तो अर्श ने इसके हाथों को थाम लिया और लेटी तो उसने अपने हाथ छुड़ाते इस पर ब्लैंकेट डालना चाहा, मगर अर्श ने इसकी शर्ट के कलर को दोनों हाथों से पकड़ा तो वो इस पर झक गया। अब के बना मैं नहीं रहा सकती, प्लीज मुझे अकेला मत छोड़ना। हाशिर ने इसके करीब होते इसकी पेशानी पर अपने लब रखे, मैं हमेशा तुम्हारे साथ दूंगा अर्श, मैं तुमसे इश्क करता हूं। वो इसकी आंखों को लबों से छूता फासले मिटाने लगा। अर्श ने भी बना किसी एतराज इसे अपना आप सौंपा था। सुबह अर्श की आंख खिली तो हाशिर को देखा जो तकिए में मोहे दिए सो रहा था। एक हाथ अर्श पर था। अर्श गुजरी रात के बारे में सोचने लगी। हाशिर ने इसे इतनी नरमी और मोहब्बत से छुआ था जैसे वो कोई कांच की गुड़िया हो। अर्श ने बहुत आराम से अपने ऊपर रखा, इसका हाथ हटाया और अपने बाल समेट कर शावर लेने के लिए वॉशरूम का रुख किया। हाशिर की आंख खिली तो टाइम देखा, सुबह के दस बज रहे थे। वो बेड पर पीर लटकाए बैठा रात के बारे में सोचने लगा। अर्श खुद इसके करीब आई तो वो भी खुद को नहीं रोक पाया था और वो खुश भी था। वो इसकी बीवी थी, मोहब्बत करता था वो इससे, लेकिन अर्श की गैर मौजूदगी इसे परेशान कर रही थी। वो सर दोनों हाथों में थामे बैठा रहा। दरवाज़ा खिलने की आवाज़ पर उसने बालों में बुरश फिरते अर्श को अंदर आते देखा तो सुकून का सांस लिया, लेकिन इससे नजरें मिलाए बना बेड पर बैठकर शूज पहनने लगा। अब की काफी वो इसकी तरफ कप बढ़ाती बोली जो इसने बना कुछ कहे थाम कर टेबल पर रखा। अब कहाँ थी, हमें इस्लामाबाद के लिए निकलना है। वो अपना लैपटॉप बैग में रखता बोला। वो इसके सामने आई और खामोशी से इसे देखने लगी। इसकी खामोशी पर हाशिर ने सर उठाकर इसे देखा। क्या हुआ, आप ऐसे क्यों देख रही है मुझे? वो कंफ्यूज हुआ तो अर्श के चेहरे पर मुस्कुराहट आई। सारी अर्श, रात को जो हुआ वो बीबसी से बोला तो अर्श ने इसके होंठों पर उंगली रखी और उसके हाथ की उंगलियों में अपनी उंगलियां फंसाईं। हाशिर, मुझे नहीं पता कि जो हुआ कैसे हुआ क्यों हुआ, मुझे बस इतना पता है मुझे कोई पछतावा नहीं है, मैं आपके साथ अपना रिश्ता आगे बढ़ाने पर मतमान हूं। वो नम आवाज में बोली तो हाशिर ने सुकून का सांस लिया और उसका चेहरा दोनों हाथों में थाम कर उसकी पेशानी पर लब रखे तो अर्श ने मुस्करा कर इसे देखा। अब निकलते हैं, फ्लाइट ना मिस हो जाए। वो घड़ी देखता बोला तो इसने सर इस बाब में हिलाया। वो सुबह उठने के बाद कब्रिस्तान आई थी जहां पर रात की बारिश की वजह से पानी था। वो हादी की कब्र पर रुकी और फातिहा पड़ी। इसके बाद फूल डाले। कुछ फूल पहले बे भी थे वहां, वो जानती वो हाशिर के डाले हुए थे। हादी में अब से मोहब्बत करती थी क्योंकि अब बहुत अच्छे थे और आज जब मैंने हाशिर को अपनाया है तो मैं मतमान हूं क्योंकि आपने कहा था मैं सिर्फ इस पर यकीन करूं। आपने बिल्कुल ठीक कहा था, वो बहुत अच्छा इंसान है और मोहब्बत के काबिल है। हादी आपका बेटा इबाद मेरे पास आपकी अमानत है, मैं इसको एक अच्छा और मुकम्मल इंसान बनाऊंगी, ये वादी है मेरा। अब से वो नम आवाज में बोलती खड़ी हो गई और एक अलवदाई नजर कब्र पर डाली और आंखें बंद करके दुआ के लिए हाथ उठाए तो उसके सामने हादी।
का मुस्कुराता चारा आया। वो लोग घर में दाखिल हुए तो फुफ्फो उन्हीं का इंतजार कर रही थीं। वो हंसता हुआ उनके गिले लग गया तो उन्होंने इसे मुस्कुराते प्यार किया। अर्श भी उनसे मिलकर काट में सोए आदि को उठाकर सोफे पर बैठी मम्मा से नाराज है मेरा बेबी, वो इसको प्यार करते बोली तो हाशिर भी इसके साथ बैठा। फुफ्फो ने चौंक कर दोनों को देखा जो साथ बैठे हंसते हुए आदि से प्यार कर रहे थे। हाशिर ने सर उठाकर फुफ्फो को देखा तो उन्होंने दिल ही दिल में इसकी नजर उतारी। हाशिर आदि पेपो के पास जाग रहा है। हाशिर ने इसे हाथ से थाम कर दीवार से लगाया और दूसरे हाथ से दरवाजा लाक किया। तुम्हें एहसास है मैं कब से तुम्हें बुला रहा हूं अर्श, वो इसे करीब करते बोला। प्लीज हाशिर अभी नहीं, वो इसके सीने पर दोनों हाथ रखे बोली किया अभी नहीं। वो इसके करीब हुआ और उसके कान के करीब सरगोशी की तो वो नजरें झुका गई। तुम जानती हो अर्श तुम्हारी ये है मुझे बहुत अट्रैक्ट करती है, वो इसे सीने से लगाए बोला तो अर्श ने इसकी कमर के गिर्द बाजू बांधे एक लोयू। अर्श ने सर उठाकर इसे देखा, बहुत जल्दी याद आ गया। वो मसनू नाराजगी से बोली मुझे पता है तुम सब कुछ जानती हो, इतना बेवकूफ नहीं हो। वो इसकी बात पर खिलखिलाकर हंसी तो हाशिर ने नरमी से इसके गालों को लबों से छुआ और इससे दूर हुआ तो वो बमुश्किल खुद को संभालती बाहर आई। वो रात में रूम में आया तो अर्श खिड़की में खड़ी चांद को देख रही थी। वो दरवाजा लाक करके इसके पास आया और इसे बाहों में लेकर उसके कंधे पर अपनी ठोड़ी रखी। अर्श ने अपने गिर्द रखे इसके बंधे हाथों पर अपने दोनों हाथ रखे क्या देख रही हो बाहर। वो इसकी गर्दन पर होंठ रखे बोला कुछ नहीं। उसके ऐसे छूने से इसका दिल अलग अंदाज में धड़का था। तुम जानती हो कितनी मोहब्बत करता हूं तुमसे, वो सरगोशी में बोला। वो बस खामोश रही। हाशिर ने इसका रुख अपनी तरफ किया तो इसने एक पल के लिए इसकी आंखों में देखा और फिर नजरें झुकाले। हाशिर ने बहुत नरमी से इसके होंठों को छुआ था और इसे बेड पर लिटाकर खुद लाइट बंद करके इसके पास आया। हाशिर अब हमेशा मेरे साथ रहेंगे ना, वो इसकी तरफ झुका तो अर्श ने नम आवाज में कहा। हाशिर ने इसके हाथ से चूड़ियां उतारते सर इसबाब में हिलाया। मैं हमेशा तुम्हारी साथ रहूंगा मेरी जान, वो इसकी आंखों को चूमते बोला। अर्श कल सुबह जब मेरी आंख खिले तो मेरे सामने रहना, मैं तुम्हें हर सुबह अपने पास देखना चाहता हूं। वो इसके कान में सरगोशी करके इस पर अपनी मोहब्बत बरसाने लगा जिसमें अर्श का पूर पूर भीगता रहा। अर्श शावर लेकर आई और तौलिए से बाल खुश्क करती इसके करीब आई। वो सीधा लेटा हुआ बिल्कुल किसी बच्चे की तरह मासूम लग रहा था। अर्श ने इसकी तरफ झुके इसके गाल पर हाथ रखा। हाशिर देखे मैं आपके पास हूं। वो आंखें खोले इसे देखने लगा। अब उठी फ्रेश हो जाएं फिर ऑफिस के लिए लेट हो जाएंगे। वो उठने लगी थी कि हाशिर ने इसे हाथ से पकड़कर अपने ऊपर गिराया। हाशिर प्लीज अभी थोड़ी देर में आदि उठ जाएगा। वो इससे हाथ छुड़ाने लगी। हाशिर ने करवट ली तो वो इसके नीचे हो गई। इतनी मुश्किलों से तो मिली हो, ऐसे कैसे जाने दूं। वो इस।
के चेहरे पर झुका बोला तो वो नजरें झुका गई। हाशिर वो इसके बालों को हाथों से सनवा रहा था, अगर मैं आपको ना मलती तो वो चौंक कर उसकी आंखों में देखने लगा। बताएं ना वो बजिद हुई तो किसी और से शादी कर लेता। वो कंधे उचकाए बोला तो इसने हाशिर को गुस्से से घूरा, तुमने मेरी बात पूरी नहीं सुनी। वो इसके चेहरे को हाथ की पुश्त से सहलाने लगा। वो इसकी आंखों में देखती रही। मैं वो शादी सिर्फ एक फॉर्मेलिटी के तहत करता और शायद सारी जिंदगी कंप्रोमाइज करता। वो नाज से मुस्कुराई थी और कुछ पूछना है, वो संजीदगी से बोला तो इस ने सर नफी में हिलाया। हाशिर ने इसकी गर्दन को लबों से छुआ, वो अपना अब छुड़ाने लगी। हाशिर फुफ्फो इंतजार कर रही होंगी। हाशिर ने इसके होंठों पर उंगली रखी तो वो बस इसे घूरती रही। ये मंजर कराची के एक बड़े मेडिकल कॉलेज की कन्वोकेशन का था, जहां पर पहली सीट्स पर हाशिर और अर्श बैठे थे। उनके चेहरों पर बहुत प्यारी मुस्कुराहट थी, क्यों ना होती, आखिर का आज उनके बड़े बेटे इबाद अब्दुल हादी को इसकी एम बी बी एस की डिग्री मिल रही थी। वो अपनी डिग्री लेकर उन दोनों को विक्ट्री का निशान दिखाता आगे बढ़ा। हाशिर ने अपनी आंखों में आई नमी को पीछे धकेला। वो हादी की कापी था। इसे देखकर ऐसा लगता था जैसे हादी इसके सामने खड़ा हो। इसकी आदतें भी ऐसी थीं, इसीलिए इसकी अर्श से ज्यादा हाशिर से अंडरस्टैंडिंग थी। चल अच्छा हुआ आदि का M B B S complete हो गया। हाशिर अब वो इस्लामाबाद में ही हाउस जॉब करेगा और आप अब कुछ नहीं कहेंगे। पहले ही इसकी जिद के आगे और आपके कहने पर मैंने कुछ नहीं कहा और इसे कराची में पढ़ने दिया। वो अभी कोई जवाब दी रहा था कि आदि ने इसे आकर गिले लगाया, मामा अब पापा को मेरे खिलाफ कर रही है। वो अभी तक हाशिर के सीने से लगा हुआ था। हाशिर ने मुस्करा कर इसे खत से भींच लिया। वो इसके बराबर आ रहा था कद में। तुम परेशान मत हो, मैं उनकी सिर्फ सुनता हूं करता अपनी हूं। वो इसकी पेशानी चूमते शरारत से बोला तो अर्श इसे घूरने लगी, पापा मेरी मामा को कुछ ना कहीं। वो अब अर्श के गिले लगा तो वो मुस्करा दी चली, मामू आप लोगों के लिए कितनी कॉल्स कर चुके हैं। वो इन दोनों का हाथ थामता मुस्कुराता आगे बढ़ा। अर्श वहां पहुंची तो सब लोग इसी का इंतजार कर रहे थे। मामी अपने कुड़ी बनाई है। खाने की टेबल पर आदि कुड़ी देखकर खुश हो गया था। इसका अपने मामू के यहाँ कराची में रहने की वजह से काफी आना जाना था। आदि अर्श ने इसे घूरा तो वो ढिटाई से हंसने लगा। वहीं पर अजलान की बेटी समन सलाम करती अंदर दाखिल आ। अर्श ने इसे खुद से लिपटाए प्यार किया। हाशिर ने सर पर हाथ रखा। वो मेडिकल के सेकंड ईयर में थी। आदि ने इसे मुस्कुराते देखकर अपनी आंखें झुका ले। वो लोग खाना खाकर चाय पी रहे थे कि आशिर और ईशा आ गए। उनको देखकर आदि बहुत खुश हुआ। आशिर इससे दो साल छोटा था और ईशा चार साल, दोनों बड़े भाई से मिलकर हाशिर और अर्श की तरफ बड़े। कैसा रहा सफर, कोई तकलीफ तो नहीं आ? हाशिर ने ईशा के सर पर प्यार करते कहा, नो पापा सब ठीक रहा। वो अभी इस्लामाबाद से कराची पहुंचे थे हाशिर के कॉल करने पर। तुम लोग कैसे आ गए? मैं मामा पापा के साथ आ रहा था, बताया तो था। वो आशिर और ईशा के दरमियान बैठा बोला। अर्श ने अपने तीनों बच्चों को मोहब्बत से देखा। भाई पापा ने कहा था कि हम आ जाएं। ईशा के कहने पर उसने हाशिर को देखा जो अब सबसे मुखातिब था। मैं अब सबको कुछ बताना चाहता हूं, बहुत जरूरी बात। आदि उधर आओ, हाशिर ने कहते इसे अपने पास बिठाया। अर्श हैरान थी कि आखिर बात किया है। आदि का अब माशाल्लाह M B B S complete हो गया है, तो इसके बाप होने के नाते अब मुझे इसकी शादी की फिक्र है। आदि ने अर्श को देखा जो खत परेशान थी। हाशिर अब अभी हाशिर ने हाथ उठाकर इसे कुछ कहने से रोका। मेरा आदि बहुत अच्छा और फर्माबरदार है, मुझे उम्मीद है वो मुझे मायूस नहीं करेगा। इसने इबाद के गिर्द बाजू रखा, वो बमुश्किल मुस्कुराया। कल हमारे होटल में एक बहुत बड़ी पार्टी है जिसमें हादी की स्टडीज कंप्लीट होने की सेलिब्रेशन के साथ इसकी मंगनी भी है। अर्श ने आदि को देखा जो सर झुकाए बैठा था। आदि अपने पापा पर भरोसा है न, कोई एतराज तो नहीं तुम्हें? हाशिर ने प्यार से कहा तो इसने सर उठाकर समन को देखा। नहीं पापा, अपने हमेशा मेरे लिए बेस्ट चुना है, तो इस बार भी बेस्ट होगा। इसके कहते ही समन खामोशी से वहां से उठ गई थी। हाशिर अभी ये सब करने की क्या जरूरत थी? अर्श ने इसे बेडरूम में आते कहा। इसमें क्या बुराई है अर्श, अब आदि की शादी होनी चाहिए, वो बड़ा हो गया है, कहीं तुम सास बनने के दुख में तो नहीं कि रही के लोग तुम्हें बूढ़ा कहेंगे। आखिर में वो शरारत से बोला तो वो इसे घूरती आदि के पास गई जो लान में टहल रहा था। इबाद की पढ़ाई की वजह से हाशिर ने कराची में एक अच्छे एरिया में घर लिया था। मामा अब वो इसको देखते मुस्कुराया। अंदर आओ, बाहर सर्दी है, वो कहती अंदर की तरफ बढ़ी तो वो भी इसके पीछे आ गया। वो इसके साथ इसके रूम में आ गई। तुमने पापा को क्यों नहीं बताया आदि? वो इसके सामने बेड पर बैठी। क्या बताता मामा, वो इसकी बात पर इसे घूरने लगी। मामा पापा मेरे लिए कभी गलत फैसला नहीं लेंगे, मैं क्यों कोई एतराज करूं, वो मेरे पापा हैं, मुझ पर उनकी ख्वाहिश का एहतराम करना फर्ज है। अर्श ने अपने जवान बेटे को देखा और इसे गले लगा लिया। लेकिन समन सीन का क्या होगा आदि? अर्श ने परेशानी से कहा। इसे अपनी भतीजी बहुत अजीज थी जो हूबहू दुखने में अर्श लगती थी और आदि ने एक दो बार अर्श के सामने पसंदगी का अज़ेर भी किया था। मामा खुदा गवाह है, मैंने कभी इसके सामने ऐसी कोई बात नहीं कि वो समझदार है, समझे जाएगी। अर्श ने सर हाथी इसकी पेशानी पर प्यार किया और सोने की तलकीन करते अपने रूम में आ गई। वो कमरे में आई तो हाशिर सो गया था। वो भी लाइट्स ऑफ करके लेट गई और हाशिर को देखने लगी। वक्त जैसे इसे छुए बगैर गुजरा था। अब भी वो आदि के साथ खड़ा होता तो इसका बड़ा भाई लगता था। अर्श इस से बहुत मोहब्बत करती थी मगर इससे कभी इजहार नहीं किया। क्यों ना करती, वो था ही ऐसा। इसने हर मुश्किल में इसका साथ दिया था। किया हुआ अर्श? वो इसका हाथ अपने सीने पर रखा तो अर्श ने सर नफी में हिलाकर उसके सीने पर सर दिया तो इसने भी मुस्कुराकर आंखें बंद कर लें। आदि भी दिल्ली से बेड पर रखे कपड़ों को देख रहा था कि हाशिर आ गया। तुम अभी तक ऐसे खड़े हो इबाद, वहां सब हमारे वेट करें, ये अच्छी बात नहीं है बेटा। वो खत ब्लू थ्री पीस में तैयार था। उड़े वाह पापा यार, अब तो बहुत हैंडसम लग रहे हैं, वो शरारत से बोला तो हाशिर ने इसे मसनू घूरा और इसे ब्लैक थ्री पीस पकड़ाया। फिर इसकी टाई भी खत बांधी थी। आदि तुम खुश तो होना? हाशिर ने इसका चारा दोनों हाथों में थामे कहा तो इसने मुस्कुराकर सर इस बाब में हिलाया। बस लड़की मामा की तरह खूबसूरत होनी चाहिए। इसके शरारत से कहने पर हाशिर ने।
इसे घूरा। माशाल्लाह अर्श ने रोम में आते कहा, दोनों एक साथ बहुत अच्छे लग रहे थे। मामा ये पापा के लिए था ना, वो शरारत से इसके गिर्द बाजू रखे बोला, बदतमीज। अर्श ने इसे घूरा, पापा मामा बलश कर रही हैं। हाशिर ने मोहब्बत से इसे देखा, वाकई वो आज भी इसी तरह शर्माती थी जैसे पहले शर्माती थी। अब चली वो खुद को संभालती बोली, इसने ब्लू साड़ी पहनी हो थी। वो लोग होटल पहुंचे तो इबाद की नजरें समन को ढूंढने लगी। वो हाशिर के बुलाने पर उसके दोस्तों से मिलने लगा। थोड़ी देर बाद हाशिर ने इसकी कामयाबी के साथ इसकी मंगनी भी अनास की। वो इसके बराबर खड़ा बमुश्किल मुस्कुराया। अब सबको बहुत इंतजार होगा दुल्हन का, तो वो रहे मेरी इबाद की दुल्हन समन अजलान। हाशिर की बात पर उसने बेयकीनी से सामने देखा जो बहुत खूबसूरत गोल्डन सूट में किसी शहजादी की तरह आ रही थी। आदि मोहे तो बंद करो, हाशिर ने शरारत से कहा तो वो हाशिर के गिले लग गया। अर्श ने हाशिर को नम आंखों से देखा, ये इंसान उनकी हर बात बना कहे समझ जाता था। रस्म के बाद वो समन को लेकर लान में आया। समन तुम खुश होना इस रिश्ते से, वो इसका हाथ थाम कर बोला तो इसने पलकें झुकाए सर इसबाब में हिलाया तो इबाद ने मुस्कुराकर उसके हाथ को लबों से छुआ तो वो अपना हाथ छिड़ती वहां से भागी। वो हादी की कब्र पर बैठा था। हादी, मैंने इबाद को एक अच्छा और मुकम्मल इंसान बनाकर तुमसे किया वादी निभाया है, और अगर रोज महशर तुम आकर मुझसे आदि और अर्श का मुतालबा करोगे तो मैं खुशी खुशी दोनों को तुम्हें सौंपूंगा, ये मेरा तुमसे वादी है। थोड़ी देर बाद इसे अपने कंधे पर किसी का हाथ महसूस हुआ तो वो नम आंखों से मुस्कुराया। पापा चली। इबाद को देखकर उसने सर इस बाब में हिलाया। वो दोनों एक साथ बाहर आए थे। आदि ने इसके लिए फ्रंट डोर खोला और उसके बैठने के बाद एक नजर कब्रिस्तान को देखा। अल्लाह हाफिज बाबा, वो दिल मैं कहता गाड़ी में बैठा। वो रात को खिड़की में खड़ा चांद को देख रहा था कि अर्श आकर उसके सीने से लगी। हाशिर आलो यू, वो इसकी बात पर मुस्कुराया। एक लो यू टू और थैंक्स हर इस साथ के लिए जो तुमने मेरा दिया। अर्श, जब फुफ्फो कितने हो गई थी तो तुम और आडी ना होते, मुझे ना संभालते तो शायद मैं कभी इस गम से ना निकल पाता। वो सीन के गिर्द बाजू रखे मुस्कुराया तो वो भी सुकून से मुस्कुराई। दोनों चांद को देखते मुस्कुराते रहे। जिंदगी में और भी इम्तिहान और आजमाइशें आएंगी, मगर उन दोनों का साथ उनसे लड़ने को तैयार था। अगर आपको novel पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।